नमस्कार बच्चों, कैसे आप सब। आज मैं फिर आपके लिए एक और बेहतरीन चैप्टर लेके आया हूं आपके लिए chapter 13 magnetic effects of electric current. बहुत ही खूबसूरत और बहुत ही सिस्टमैटिक तौर पर लिखा हुआ चैप्टर है ये। इसको हमारी पूरी टीचर्स की टीम ने इस चैप्टर में जितने भी इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं जिस पर नोट्स बनाए जा सकते हैं, जो एक स्टूडेंट को याद करने चाहिए, उन सभी को हमने एक पॉइंट टू पॉइंट नोट्स के फॉर्म में तैयार किया है। इस वीडियो को बनाने के चार मेजर ऑब्जेक्टिव है जो मैं आपको अपने हर वीडियो में बताता हूं। फर्स्ट, आपका 100% कंटेंट क्लियर करके देना, ताकि वीडियो पूरा देखने के बाद आपका किसी भी टाइप का एग्जाम हो, आप एमसीक्यू बेस की बात करो, डिस्क्रिप्टिव टाइप के क्वेश्चन की बात करो, आप केस स्टडी बेस्ड क्वेश्चन की बात करो, किसी भी टाइप के क्वेश्चन का आप आंसर दे पाओगे, क्योंकि इसमें हमने 100% कंटेंट को इंक्लूड किया है। सेकेंड, आपका एक पॉइंट टू पॉइंट नोट्स तैयार हो जाएगा जो टेंथ में तो बहुत ज्यादा यूजफुल है ही। अगर आप में से कोई कंपटीशन लेवल के एग्जाम की तैयारी करता है तो ये नोट्स वहां भी आपके बहुत ज्यादा काम आएगा। थर्ड, हम पूरे चैप्टर को सिस्टमैटिक तौर पर पॉइंट टू पॉइंट स्टडी करेंगे। इससे हमें साइंस रटने की आवश्यकता नहीं होगी, हम साइंस को समझ पाएंगे और जब साइंस को समझ पाएंगे तो हम हर एक टाइप के क्वेश्चन का आंसर दे पाएंगे। एंड फोर्थ, हमने पूरी कोशिश की है जो एनसीईआरटी बेस्ड क्वेश्चन है जो एक्सरसाइज में दिए हुए हैं उनको भी इन्हीं नोट्स में इंक्लूड करने का कोशिश किया है। हर जगह डायग्राम का यूज किया है, जहां भी डायग्राम होना चाहिए आपको करना चाहिए, उन सबको हमने इस चैप्टर में, इस नोट्स में इंक्लूड किया है। तो चलिए बच्चों, एक बेहतरीन सफर पर एक खूबसूरत चैप्टर के साथ जिसका नाम है magnetic effects of electric current. चलिए बच्चों, यहां से स्टार्ट करते हैं अपना ये बेहतरीन चैप्टर और बहुत सिस्टमैटिक तौर पर हमें पढ़ना है चैप्टर, ताकि हम चैप्टर को समझ पाएं, क्योंकि बच्चों ये फिजिक्स है और फिजिक्स में क्वेश्चन घुमा फिरा के आते हैं, तो आप उन क्वेश्चनों का आंसर तभी दे पाओगे जब आप चीजों को समझोगे। सबसे आसान टॉपिक या सबसे पहला टॉपिक magnet. Magnet होता क्या है, क्योंकि चैप्टर का नाम ही है magnetic effect of electric current, तो पहले हमें जानना पड़ेगा कि magnet क्या होता है। तो हम सब बचपन से magnet से खेलते आए। Magnet is any substance, magnet वो कोई सब्सटेंस है दैट अट्रैक्ट आयरन और आयरन लाइक सब्सटेंस। Magnet वो सब्सटेंस है जो अट्रैक्ट करता है आयरन को या आयरन लाइक सब्सटेंसेस को, यानी ऐसा सब्सटेंस जो लोहा या लोहे जैसी चीजों को अपनी ओर अट्रैक्ट कर सकता है उसको magnet कहते हैं। तो ये पेपर के लिए नहीं है, बट हमें उसका मतलब पता होना चाहिए। नाउ प्रॉपर्टीज ऑफ magnet, एक magnet की कौन-कौन सी प्रॉपर्टीज होती हैं। तो किसी भी magnet की हम कम से कम तीन प्रॉपर्टीज तो याद कर सकते हैं। पहला, every magnet has two pole, हर एक magnet के दो पोल होते हैं, North Pole and South Pole. हर एक magnet में बच्चों दो पोल होते हैं।
एक magnet के अंदर दो पोल होते हैं, एक होता है North Pole, एक होता है South Pole. तो हर एक magnet में दो पोल होते हैं। Like pole repel each other, अगर दोनों पोल सेम होंगे तो एक दूसरे को रिपेल करेंगे, यानी एक दूसरे को दूर फेंकेंगे। कहने का मतलब आपके पास एक magnet है नॉर्थ एंड South Pole और दूसरा magnet है अगर साउथ एंड नॉर्थ, अगर दोनों पोल पास में होंगे एक जैसे, लाइक पोल यानी जो एक जैसे पोल होंगे, अगर ये दोनों सेम पोल होंगे तो ये एक दूसरे को रिपेल करेंगे, एक दूसरे को दूर फेंकेंगे, एक दूसरे की तरफ अट्रैक्ट नहीं होंगे, ये एक दूसरे को दूर फेंकेंगे। तो जो लाइक पोल होते हैं वो एक दूसरे को रिपेल करते हैं, जबकि जो अनलाइक पोल होते हैं, unlike pole attract each other, जो अनलाइक पोल होते हैं, अलग-अलग पोल होते हैं, वो एक दूसरे को अट्रैक्ट करते हैं। कहने का मतलब ये है कि नॉर्थ एंड साउथ और दूसरा magnet है नॉर्थ एंड साउथ, तो ये अलग-अलग पोल है, तो अगर ये अलग-अलग पोल होगा तो एक दूसरे को अट्रैक्ट करेगा। तो सेम पोल रिपेल करते हैं और डिफरेंट पोल जो होते हैं एक दूसरे को अट्रैक्ट करते हैं। नेक्स्ट टॉपिक आता है magnetic field क्या होता है। अब एक चीज को समझिए कि मेरे पास ना एक magnet है, ये magnet है। अब ये magnet अगर लोहे को, आयरन को पास में रखूंगा तो सीधी सी बात है magnet क्या करेगा, इसको अपनी ओर अट्रैक्ट कर लेगा। लेकिन अगर इसी लोहे की कील को, आयरन नेल्स को मैं बहुत दूर रख दूं, अगर इसी आयरन नेल को मैं बहुत दूर रख दूं तो ये magnet इसको अट्रैक्ट नहीं कर पाएगा। क्यों? क्योंकि हर एक magnet का ना अपना एक रीजन होता है, एरिया होता है जहां वो फोर्स लगा सकता है। इसके बाहर अगर कोई चीज को रख दूंगा तो ये magnet अपनी ओर अट्रैक्ट नहीं कर पाएगा। ये तो नॉर्मल बात है, कोई भी समझ सकता है। भाई ये magnet है, ये लोहे की कील है, आयरन नेल है, अब इसे पास में रखोगे ये इसको अट्रैक्ट कर लेगा। लेकिन अगर इसी आयरन नेल को बहुत दूर रख दूं तो ये अट्रैक्ट नहीं कर पाएगा। क्यों? क्योंकि इस magnet का अपना एक रीजन है, अपना एक पावर का एक रीजन है, इसी रीजन की चीजों को वो अपनी ओर अट्रैक्ट कर सकता है। अगर इस रीजन से, इस क्षेत्र से बाहर रखेंगे चीजों को तो ये अट्रैक्ट नहीं कर पाएगा। तो वह एरिया, वह रीजन जहां magnet अपना फोर्स लगा सकता है, वह एरिया जहां magnet अपना फोर्स लगा सकता है, इस एरिया को magnetic field के नाम से जाना जाता है। यही चीज देखिए लिखा गया है, the area around a magnet, magnet के चारों तरफ का area in which its magnetic force can be experience. Magnet के चारों तरफ का एरिया जहां इसका फोर्स जो है उसको महसूस किया जा सकता है। Magnet के चारों तरफ का एरिया जहां magnet अपना फोर्स लगा सकता है, that reason और that area is called magnetic field. अब इसके लिए ऐसा यूनिट चुना गया कि magnetic field का ऐसा यूनिट क्या होगा, तो its SI unit is tesla. Magnetic field का ऐसा यूनिट होता है टेस्ला, टेस्ला से इसको रिप्रेजेंट किया जाता है।
Magnetic field has both magnitude and direction. एक magnetic field में दोनों चीज पाई जाती है, मैग्नीट्यूड भी पाई जाती है और डायरेक्शन भी पाई जाती है, जो हम आगे पढ़ेंगे भी कि magnetic field नॉर्थ से निकलती है, साउथ में जाके मिल जाती है, तो उसमें डायरेक्शन भी होता है और उसकी एक पावर भी होती है, मैग्नीट्यूड भी होता है। तो magnetic field एक वेक्टर क्वांटिटी होता है। हम यहाँ कह सकते हैं कि magnetic field जो होता है वो एक वेक्टर क्वांटिटी होता है, क्योंकि इसमें मैग्नीट्यूड भी है और इसमें डायरेक्शन भी है। ठीक है, now magnetic field can be describe with help of a magnetic compass. एक मैग्नेटिक compass की मदद से, मैग्नेटिक compass आपके बुक में बना हुआ पहले पेज पे, आप चाहो तो अपने ncert बुक की हेल्प ले सकते हो। ये मैं आपको दिखा देता हूं मैग्नेटिक compass. ये देखिए मैग्नेटिक compass यूज किया गया है। मैग्नेटिक compass से हम magnetic field को रिप्रेजेंट कर सकते हैं। तो ये पहले पेज पे दिया हुआ है, तो आप चाहो तो उसको देख लेना। ठीक है, ये डायग्राम दिया हुआ compass के लिए। तो magnetic field can be describe, magnetic field को डिस्क्राइब किया जा सकता है with the help of a magnetic compass. एक मैग्नेटिक compass की मदद से magnetic field को डिस्क्राइब किया जा सकता है, तो उसका magnetic field कहां तक है। नाउ इस पेज पर हमने क्या क्या जाना, सबसे पहली चीज हमने जाना कि magnet होता क्या है। तो magnet एक ऐसा सब्सटेंस होता है जो अट्रैक्ट करता है आयरन को और आयरन जैसी चीजों को अपनी ओर अट्रैक्ट करता है। magnet की कौन-कौन सी प्रॉपर्टीज होती है, तो थ्री प्रॉपर्टीज हमने पढ़ा। पहला, every magnet, every magnet have two poles, हर एक magnet के दो पोल्स होते हैं, North Pole and South Pole. जो लाइक पोल होंगे, सेम पोल होंगे, वो एक दूसरे को रिपेल करेंगे, जबकि जो अनलाइक पोल होंगे, अलग-अलग पोल होंगे, वो एक दूसरे को अट्रैक्ट करेंगे। Magnetic field की बात मैंने करा तो magnetic field होता है वो एरिया, magnet के चारों तरफ का एरिया जहां magnet अपना फोर्स लगा सकता है। The area around a magnet, एक magnet के चारों तरफ का area in which its magnetic force can be experience, जहां पर magnetic field का फोर्स एक्सपीरियंस किया जा सकता है, that's area, that region is called magnetic field. इसका एसआई यूनिट होता है टेस्ला। ये एक वेक्टर क्वांटिटी होती है क्योंकि इसमें मैग्नीट्यूड और डायरेक्शन दोनों पाई जाती है, और magnetic field को हम डिस्क्राइब कर सकते हैं मैग्नेटिक compass की मदद से। तो पहले पेज पे हमने ये तीन टॉपिक जाना। नाउ एक लास्ट टॉपिक इसमें और भी आप ऐड कर सकते हो magnetic field में, जो कि अगले पेज पर है। The needle of a magnetic compass. Magnetic compass का जो नीडल होता है, नीडल मतलब उसकी जो सुई होती है, मैग्नेटिक compass का जो नीडल होता है is a freely suspended bar magnet. वो एक bar magnet की तरह काम करता है। अब bar magnet क्या होता है? bar magnet आप ऐसा समझ लो, एक ऐसा magnet का टुकड़ा है जो कि अगर आप उसको फ्रीली लटका दोगे कहीं पर तो एक वो अपने आप ही साउथ और नॉर्थ डायरेक्शन दिखाएगा। ऐसा magnet का टुकड़ा जो कि दो डायरेक्शन की ओर इंडिकेट करे, नॉर्थ एंड साउथ, उसको bar magnet कहते हैं। तो मैग्नेटिक compass, जो मैग्नेटिक compass आती है आर्मी वगैरह में यूज होती है ये, तो नीडल जो होता है ना, the needle of a magnetic compass, magnetic compass का जो नीडल होता है वो फ्रीली सस्पेंडेड bar magnet, वो bar magnet की तरह काम करता है, यानी वो आपको हमेशा नॉर्थ एंड साउथ डायरेक्शन बताएगा।
आजकल तो बहुत सारे मोबाइल में ऐप आते हैं जिसमें आप अगर डालोगे मैग्नेटिक compass तो आप इजीली आप ऐप डाउनलोड कर सकते हो और मोबाइल भी आपको दिखाएगा कि कौन सा नॉर्थ डायरेक्शन है, कौन सा साउथ डायरेक्शन है। तो यही बताने की कोशिश किया गया है कि मैग्नेटिक compass का जो नीडल होता है वो एक bar magnet की तरह काम करता है, यानी वो आपको north and south direction represent करेगा। नाउ नेक्स्ट टॉपिक आता है characteristics of magnetic field lines. अब magnetic field lines क्या होती है पहले ये समझिए, क्योंकि जब तक आप magnetic field लाइन नहीं समझोगे आपको उसका कैरेक्टर समझ में नहीं आएगा। तो मैं आपको उसको ना डायग्राम से समझाने की कोशिश करता हूं। देखिए बच्चों, magnetic field की हमने बात की थी, ये हमारा magnet था, ठीक है, एक North Pole था, एक South Pole था। तो magnetic field ये इसका एरिया है जहां ये अपना फोर्स लगा सकता है। तो magnetic field लाइन क्या होती है? वह लाइन जो magnetic field को रिप्रेजेंट करता है। तो magnetic field लाइन हमेशा नॉर्थ से राइज होती है और साउथ में जाके ये मिल जाती है। ये हमेशा नॉर्थ से राइज होगा और साउथ में जाके मिल जाएगा, नॉर्थ से राइज होगा और साउथ में जाके मिल जाएगा। Magnetic field लाइन हमेशा नॉर्थ से साउथ की तरफ जाती है। पहला पॉइंट याद हो गया, magnetic field लाइन हमेशा नॉर्थ से साउथ की तरफ जाती है। आप चाहो तो और भी पॉइंट दे सकते हो, ये बहुत सारे लाइन आप दिखा सकते हो। ये magnetic field लाइन है, ये घूम के वापस, सॉरी उल्टा बन गया ये ऐसे, ये उल्टा आएगा ऐसे, क्योंकि साउथ में आना है इसको, साउथ की तरफ इसको आना है और नॉर्थ से इसको राइज होना है, नॉर्थ से इसको राइज होना है। तो ये घूम के इधर आ जाएगा, ये भी घूम के इधर आ जाएगा, ऐसे इधर बना सकते हो कि ये घूम के इधर आ जाएगा और ये घूम के इधर आ जाएगा, ठीक है। तो ये magnetic field lines होती है, वह लाइन जो magnetic field को रिप्रेजेंट करे, वह line, those lines that represent magnetic field is called magnetic field lines. अब magnetic field lines का डायग्राम जो है बहुत ज्यादा पेपर में आता है, तो मैं आप सबको सलाह दूंगा कि आपके ना एनसीईआरटी बुक में ना ये वाला डायग्राम दिया हुआ है, जरूर करके जाना, ये वाला डायग्राम ये करके जाना, क्योंकि बहुत ज्यादा एग्जाम में आता है कि मैग्नेटिक जो फील्ड लाइंस होती है उसको ड्रॉ करना पड़ता है, magnetic field लाइन को ड्रॉ करना पड़ता है, तो ये डायग्राम आपको बनाना पड़ेगा, ठीक है। तो ये जरूर कर लेना डायग्राम, ठीक है। मैंने बना के भी दे दिया, यही डायग्राम मैंने भी बनाया यहाँ पर, तो सेम डायग्राम है, आप इसे बना लेना। नाउ अगर आप इसके कैरेक्टर की बात करो, magnetic field लाइन के कैरेक्टर की बात करो, तो आप इसको ध्यान से देखो, सारे magnetic field लाइन जो है वो कर्व्ड शेप में है, कोई भी स्ट्रेट में नहीं है। तो magnetic field लाइन हमेशा कर्व्ड होता है, ठीक है, पहला याद हो गया, magnetic field लाइन हमेशा कर्व्ड होता है, कोई भी ना स्ट्रेट नहीं मिलेगा आपको, कर्व्ड मिलेंगे। दूसरा, magnetic field लाइन हमेशा नॉर्थ से राइज होता है और साउथ में जाके मिल जाता है। Magnetic field लाइन नॉर्थ से राइज होकर साउथ में चला जाता है। थर्ड, लेकिन इनसाइड द magnet उल्टा होता है, magnet के अंदर उल्टा होता है। Magnet के अंदर क्या होता है कि magnetic field लाइन साउथ से नॉर्थ में आता है, magnet के अंदर magnetic field line south से नॉर्थ में आता है। magnet के बाहर क्या होता है कि magnetic field line north से साउथ में जाता है, लेकिन magnet के अंदर क्या होता है, magnetic field line south से नॉर्थ में आता है। फोर्थ, अगर आप ध्यान से देखो तो कोई भी magnetic field line एक दूसरे को ना इंटरसेक्ट नहीं कर रही। It never intersect each other, it never intersect each other. अब कई बार पेपर में ये भी आ जाता है कि क्यों इंटरसेक्ट नहीं करती, तो इसका रीजन मैं अभी आपको बताऊंगा। पहले आप कैरेक्टर समझ लेते हैं, ठीक है। ये मैंने आपके लिए magnetic field lines बनाया और चार मैंने आपको कैरेक्टर बताया कम से कम। Magnetic field lines always curved होती है, magnetic field लाइन हमेशा नॉर्थ से साउथ में जाती है, magnet के अंदर magnetic field line हमेशा साउथ से नॉर्थ में आती है और magnetic field line कभी भी एक दूसरे को इंटरसेक्ट नहीं करती है। अब इसी चीज को मैंने यहाँ नोट्स में रिप्रेजेंट किया है। देखिए यही चीज मैं आपको समझाऊंगा यहाँ पर। Field lines arise from north, north से अराइज होती है, North Pole से, and end into the south pole, और South Pole में जाके एंड हो जाती है magnet के। Field line are close curved, ये कर्व शेप में होता है हमेशा। Two field line never intersect each other, magnetic field line कभी भी एक दूसरे को इंटरसेक्ट नहीं करती। अब ऐसा पूछा जाता है क्यों भाई, ये magnetic field लाइन कभी भी एक दूसरे को इंटरसेक्ट क्यों नहीं करती, ये magnetic field लाइन एक दूसरे को इंटरसेक्ट क्यों नहीं करती? तो आप रीजन दोगे, if magnetic field line intersect each other, अगर magnetic field लाइन एक दूसरे को इंटरसेक्ट करेगी ना तो एक ही पॉइंट पर दो पोल फिर से बन जाएंगे, North Pole South Pole, यानी एक ही पॉइंट पर, हर एक पॉइंट पर दो डायरेक्शन बन जाएंगे, एक ही पॉइंट पर दो डायरेक्शन बन जाएंगे, North Pole and South Pole, जो कि पॉसिबल नहीं है। एक ही पॉइंट पर दो पोल पॉसिबल नहीं होता है। अगर magnetic field लाइन एक दूसरे को इंटरसेक्ट करेगा तो हर एक पॉइंट पर दो डायरेक्शन बन जाएगा, जो कि पॉसिबल नहीं है। इसलिए magnetic field लाइन कभी भी एक दूसरे को इंटरसेक्ट नहीं करती है। तो अगर आपसे पूछा जाए कि why magnetic field line never intersect each other, तो आप आंसर दोगे एज, क्योंकि for two line to intersect, अगर ये दो लाइन एक दूसरे को इंटरसेक्ट करेगी, there must be two north direction, तो दो नॉर्थ डायरेक्शन हो जाएंगे एट ए पॉइंट, एक ही पॉइंट पर दो डायरेक्शन हो जाएंगे, विच इज नॉट पॉसिबल। एक ही पॉइंट पर दो नॉर्थ डायरेक्शन पॉसिबल नहीं है, यानी एक ही पॉइंट पर दो डायरेक्शन का पॉसिबल होना हो ही नहीं सकता, मतलब एक ही पॉइंट पर दो डायरेक्शन नहीं हो सकते। इसलिए magnetic field लाइन कभी भी एक दूसरे को इंटरसेक्ट नहीं करती है। Direction of magnetic field line inside a magnet, magnet के अंदर क्या बताया था, इनसाइड अ magnet में क्या बताया था कि साउथ से नॉर्थ की तरफ जाता है। magnet के बाहर तो ये नॉर्थ से साउथ में जाता है, लेकिन magnet के अंदर क्या होता है कि साउथ से नॉर्थ में जाता है। ठीक है, एक पॉइंट आप और ऐड कर सकते हो, the relative strength of magnetic field. अगर मुझे किसी magnetic field का स्ट्रेंथ जानना हो, मजबूती जानना हो, तो वो कैसे पता लगेगा? Is show by degree of closeness of field line. तो वो फील्ड लाइन के क्लोजनेस से शो होता है। क्या मतलब है सर? इस लाइन का ये मतलब है बच्चों कि अगर magnetic field line पास पास हुई, देखिए, अगर magnetic field line बहुत पास पास हुई तो इसका मतलब होगा this is the strong magnetic field, ये स्ट्रॉन्ग magnetic field है। और अगर magnetic field line दूर दूर हुआ, अगर magnetic field लाइन दूर दूर हुआ तो इसका मतलब है it is a weak magnetic field, तो ये वीक magnetic field होगा। तो जितना ज्यादा magnetic field line क्लोज होगा वो उतना स्ट्रांग होगा, और जितना ज्यादा magnetic field लाइन दूर दूर होगा वो magnetic field उतना ही ज्यादा वीक होगा। ये इस लाइन का मतलब है। The strength of magnetic field, magnetic field का स्ट्रेंथ जानने के लिए हमें जानना पड़ेगा degree of closeness of field line, कि फील्ड लाइन कितने पास पास है। यहां तक जो आपने पढ़ा, ये आपने पढ़ा magnet के बारे में। ये जो आपने यहां तक के टॉपिक पढ़े, ये सिर्फ magnet के बारे में पढ़ा कि magnet क्या होता है, उसमें दो पोल होते हैं, उसके magnetic field क्या होती है, magnetic field lines क्या होती है, वो एक दूसरे को इंटरसेक्ट क्यों नहीं करती, वगैरह वगैरह। ये सब magnet के बारे में था। पर चैप्टर का नाम magnet थोड़ी है, चैप्टर का नाम है क्या? Magnetic effects of electric current. तो बच्चों, magnetic effects of electric current की सबसे पहले जो डिस्कवरी की थी कि इलेक्ट्रिक करंट के अंदर, इलेक्ट्रिक करंट चैप्टर 12 याद कीजिए, I for electric current, electric current के अंदर magnetic field होती है। अगर इलेक्ट्रिक करंट के अंदर magnetic field होती है, ये बात सबसे पहले अगर किसी ने पता की थी तो वो थे हमारे महान scientist Hans Christian Oersted, Henry Christian Oersted. ये वो महान साइंटिस्ट थे जिन्होंने डिस्कवर किया था कि इलेक्ट्रिक करंट के अंदर भी magnetic field पाया जाता है। तो मेनली हमारा चैप्टर यहां से जो है वो अब, अब और ज्यादा डेप्थ होने वाला है। हेनरी क्रिश्चियन ऑस्टेड या एच सी ऑस्टेड वो पहले साइंटिस्ट थे जिन्होंने डिस्कवर किया था कि इलेक्ट्रिक करंट के अंदर भी magnetic field पाई जाती है। तो आपको ये पॉइंट फिफ्थ याद रखना है। H C Oersted was the first person, वो पहले इंसान थे टू स्टेट दैट, जिन्होंने बताया था electric current has magnetic field, कि इलेक्ट्रिक करंट में magnetic field होता है। वो पहले साइंटिस्ट जिन्होंने बताया था कि इलेक्ट्रिक करंट के अंदर magnetic field पाया जाता है, वो साइंटिस्ट थे एच सी ऑस्टेड। तो यहां सब चैप्टर हम डेप्थ में जाएंगे। अब magnetic field जानने के लिए हमें जानना पड़ेगा कंडक्टर के बारे में। कंडक्टर क्या होता है? तो नॉर्मली आप समझ लो जिसके अंदर करंट फ्लो होता है उसे कंडक्टर बोलते हैं। और ये चैप्टर 12 में भी था, good conductor, bad conductor, insulator वगैरह पढ़ा होगा आपने। कंडक्टर वो होता है जिसके अंदर करंट फ्लो करता है। जैसे मैं सिंपल बोलूं तार, जो आपके घरों में तार लगा हुआ है ना, जो वायर लगा हुआ है आपके घरों में, वो कंडक्टर है क्योंकि उसमें करंट फ्लो होता है। तो दो टाइप के कंडक्टर होते हैं साइंस में, एक होता है straight conductor, एक होता है circular conductor. There are two types of conductor, straight conductor और सर्कुलर कंडक्टर। ये पेज कंप्लीट होता है। एक बार जल्दी से जान लेते हैं इस पेज पर हमने क्या जाना। मैंने आपको बताया magnetic field लाइन के कैरेक्टर, तो मैं आपको पांच कैरेक्टर यहां भी बता सकता हूं।
Magnetic field line हमेशा कर्व्ड होती है, magnetic field लाइन हमेशा नॉर्थ से साउथ जाती है, magnet के अंदर magnetic field line south से नॉर्थ जाती है। Magnetic field line never intersect each other, क्योंकि अगर इंटरसेक्ट करेगा तो एक ही पॉइंट पर दो डायरेक्शन बन जाएंगे जो कि पॉसिबल नहीं है। अगर magnetic field line पास पास है तो वो स्ट्रॉन्ग magnetic field है, अगर magnetic field लाइन दूर दूर है तो वो वीक magnetic field है। यहां पर आप देखिए इस चीज को ऐसे याद करना है। फील्ड लाइन जो होती है वो अराइज करती है नॉर्थ से, लेकिन वो एंड हो जाती है South Pole में जाकर। Magnetic field लाइन हमेशा कर्व शेप में होती है, नेवर इंटरसेक्ट ईच अदर। क्यों ऐसा होगा तो दो नॉर्थ डायरेक्शन बन जाएंगे एक ही पॉइंट पर, जो कि पॉसिबल नहीं है। अगर हम इनसाइड द magnet की बात करें, magnet के अंदर की बात करें, तो ये साउथ से नॉर्थ की तरफ जाता है। और अगर हमें स्ट्रेंथ जानना हो magnetic field का तो वो उससे हमें पता लगता है डिग्री ऑफ क्लोजनेस है कि magnetic field लाइन कितने पास पास है। पहले इंसान जिन्होंने बताया था कि इलेक्ट्रिक करंट के अंदर magnetic field पाई जाती है वो है H C Oersted. H C Oersted पहले पर्सन थे जिन्होंने बताया था कि इलेक्ट्रिक करंट में magnetic field होती है। और दो टाइप के कंडक्टर हमने जाना बच्चों, एक होता है straight conductor और एक होता है सर्कुलर कंडक्टर। ठीक है, अब आते हैं नेक्स्ट पेज पर अगले टॉपिक में। और यहां पर हमारा नेक्स्ट टॉपिक है कि magnetic field due to current through a straight conductor. इसका यह मतलब हुआ बच्चों कि जब कोई straight conductor होता है ना तो उसका magnetic field कैसा बनता है, इसके बारे में आपको बताना है। तो पहले समझिए straight conductor क्या होता है। आप ये मान के चलिए कि ये जो है ना वो ये एक रॉड है, ठीक है, ये एक आयरन रॉड है, लोहे का रॉड है, आयरन रॉड है। तो अगर इसमें इलेक्ट्रिक करंट, पहले आप समझिए ये आयरन रॉड है, लोहे का रॉड है, और अगर आप इसमें इलेक्ट्रिक करंट फ्लो करोगे तो ये एक straight conductor है, इसे straight conductor बोलेंगे, ये एक straight conductor है। अगर ये इलेक्ट्रिक रॉड है और इसमें करंट फ्लो है तो ये straight conductor है। तो अब आपसे पूछा जा रहा है कि जब कोई straight conductor होता है ना तो उसका magnetic field कैसा होता है, ये आपको बताना है। ठीक है, तो याद रखिए जितने भी straight conductor होते हैं ना उसका magnetic field जो होता है वो उसके अराउंड सर्कुलर फॉर्म में पाया जाता है, कॉन्सेंट्रिक फॉर्म में पाया जाता है। जितने भी straight conductor होते हैं उनका magnetic field उसके चारों तरफ कॉन्सेंट्रिक फॉर्म में यानी सर्कुलर फॉर्म में पाया जाता है। देखिए फर्स्ट पॉइंट यही है, it can be represented by concentric circle. जो straight conductor होता है उनका magnetic field कॉन्सेंट्रिक सर्कल के फॉर्म में रिप्रेजेंट किया जाता है at every point on conductor, conductor के हर एक पॉइंट पर। यानी आप कोई भी पॉइंट उठा लो, चाहे आप इस पॉइंट को उठा लो, तो यहां पे भी जो magnetic field होगा वो कॉन्सेंट्रिक होगा। आप ये पॉइंट उठा लो, यहां पे भी magnetic field कॉन्सेंट्रिक होगा। आप ये पॉइंट उठा लो, यहां पे भी magnetic field कॉन्सेंट्रिक होगा, इसके चारों तरफ होगा। तो straight conductor में आप कोई भी पॉइंट ले लो, वहाँ पर magnetic field जो होगा वो कॉन्सेंट्रिक होगा, सर्कुलर फॉर्म में होगा, इसके चारों तरफ होगा। ये बताने की कोशिश किया गया है कि it can be represented by concentric circle, कि straight conductor का magnetic field जो होता है वो कॉन्सेंट्रिक सर्कल के फॉर्म में होता है at every point on conductor. Conductor के हर एक पॉइंट पे, चाहे आप इस पॉइंट पे ले लो, इस पॉइंट पे, इस पॉइंट पे, इस पॉइंट पे, इस पॉइंट, कहीं भी ले लो, लेकिन अगर वो straight conductor है तो उसका magnetic field जो होगा वो कॉन्सेंट्रिक फॉर्म में होगा, इसके चारों तरफ होगा। डायरेक्शन कैन बी गिवन। अब डायरेक्शन का क्या मतलब है? डायरेक्शन का यह मतलब है कि जो magnetic field होगा वो इस फॉर्म में क्लॉकवाइज जाएगा या एंटी क्लॉकवाइज जाएगा। देखो ध्यान से देखो, मार्कर को मैं घुमा रहा हूं। अब डायरेक्शन का मतलब क्या है? Magnetic field ऐसे घूमेगा, इस फॉर्म में घूम रहा होगा, या magnetic field इस फॉर्म में घूम रहा होगा, हमें पता कैसे चलेगा? तो इसके लिए हमने एक रूल बनाया, डायरेक्शन कैन बी गिवन। इसका डायरेक्शन पता करने के लिए हमने एक रूल बनाया, उसका नाम है राइट हैंड थंब रूल, जो हम आगे पढ़ेंगे। और compass. हमें अगर straight conductor का magnetic field का हमें डायरेक्शन जानना हो कि इसका magnetic field क्लॉकवाइज घूम रहा है या इसका magnetic field एंटी क्लॉकवाइज घूम रहा है, यह जानने के लिए हमने एक रूल बनाया जिसका नाम रखा राइट हैंड थंब रूल, जो हम आगे पढ़ेंगे। Circles are closer near the conductor. Conductor के पास जो सर्कल होता है वो क्लोज होता है। देखिए कंडक्टर के पास जो सर्कल होगा वो क्लोज होगा। Magnetic field डायरेक्टली प्रोपोर्शन होता है, magnetic field डायरेक्टली प्रोपोर्शन होता है स्ट्रेंथ ऑफ करंट, करंट पे डिपेंड करता है। यानी straight conductor में आप जितना ज्यादा करंट दोगे ना उतना ज्यादा magnetic field बनेगा। Straight conductor में जितना ज्यादा करंट होगा उतना ज्यादा magnetic field बनेगा। वही magnetic field जो होता है वो इनवर्सली प्रोपोर्शन होता है डिस्टेंस फ्रॉम कंडक्टर, कंडक्टर के डिस्टेंस पर। क्या मतलब है सर? डिस्टेंस का ही मतलब है, देखिए पास वाला जो सर्कल है ना, जो पास वाला सर्कल है इसका magnetic field बहुत स्ट्रांग होगा, और जैसे जैसे दूर जाते जाएंगे इसका magnetic field कम होता जाएगा, वीक होता जाएगा। यानी डिस्टेंस बढ़ेगा तो magnetic field की पावर कम हो जाएगी, डिस्टेंस बढ़ेगा तो magnetic field की पावर कम हो जाएगी। अब मान लीजिए ये है एक लास्ट वाला सर्कल, हमने मान लिया ये straight conductor का magnetic field है, तो अब आपसे पूछे कि भाई ये ज्यादा स्ट्रांग है, पास वाला magnetic field ज्यादा स्ट्रांग है या दूर वाला ज्यादा स्ट्रांग है, तो आप बोलोगे जो पास होगा, जितना ज्यादा कंडक्टर के पास होगा ना magnetic field वो उतना ज्यादा स्ट्रांग होगा, और जितना ज्यादा दूर होगा सर्कल कंडक्टर से वो उतना ज्यादा वीक होगा। तो ये इसका मतलब है कि magnetic field इनवर्सली प्रोपोर्शनल होता है डिस्टेंस ऑफ कंडक्टर, यानी जितना ज्यादा कंडक्टर से डिस्टेंस होगा उतना कम magnetic field बनेगा। क्लियर हो गया? तो ये जो आप पढ़ रहे थे ये straight conductor के बारे में पढ़ रहे थे। अगर मैं आपको प्रैक्टिकली समझाऊं तो एक सेकंड लगेगा, मैं एक पेज ले लूं आपको समझाने के लिए, एक सेकंड दे दीजिए, मैं आपको प्रैक्टिकली समझाता हूं। मैं एक पेज ले लेता हूं। मान लीजिए कि ये ना, मैं एक छोटा सा पेज ले लेता हूं आपको समझाने के लिए। ये इलेक्ट्रिक रॉड है, ठीक है, लोहे का रॉड है। और बच्चों हमने क्या करा, इस गत्ते के चारों तरफ इसको रख दिया ऐसे, ठीक है, straight conductor को रख दिया इस प्रकार से।
अब अगर इसका magnetic field जानना हो ना मुझे straight conductor का, तो इसका magnetic field इसके चारों तरफ होगा, कॉन्सेंट्रिक फॉर्म में होगा, इसके चारों तरफ, एक सर्कल, दो सर्कल, ऐसे कई सर्कल फॉर्म में इसका magnetic field होगा। तो जितने भी बच्चों straight conductor होते हैं उनका magnetic field कॉन्सेंट्रिक फॉर्म में पाया जाता है। ये डायग्राम भी आपको याद करके जाना, आपके एनसीईआरटी बुक में दिया हुआ है, ये कॉन्सेंट्रिक सर्कल है। तो अगर आपके एग्जाम में आता है कि straight conductor का magnetic field बताओ, तो ये सारे कैरेक्टर जो हैं वो straight conductor के magnetic field के बारे में हैं। पहला क्या था कि जितने भी straight conductor होते हैं उनका magnetic field कॉन्सेंट्रिक सर्कल के फॉर्म में पाया जाता है, चाहे कोई भी पॉइंट उठा लो कंडक्टर पर। अगर हमें डायरेक्शन जानना हो कि magnetic field का डायरेक्शन क्या है, तो उसके लिए राइट हैंड थंब रूल बनाया हमने या कंपास बनाया। सर्कल जो होगा वो क्लोज होगा कंडक्टर के पास। Magnetic field डायरेक्टली प्रोपोर्शन होता है करंट के, यानी जितना ज्यादा करंट उतना ज्यादा magnetic field होगा। और magnetic field इनवर्सली प्रोपोर्शन होता है डिस्टेंस फ्रॉम द कंडक्टर, यानी जितना ज्यादा डिस्टेंस बढ़ेगा magnetic field उतना कम होता जाएगा। तो ये पांच कैरेक्टर, ये जो फाइव कैरेक्टर हैं, ये आपको याद रखने हैं। Magnetic field of a straight conductor, जब कोई straight conductor होता है तो उसका magnetic field कैसा होता है, उसके लिए पांच पॉइंट्स हैं। और ये डायग्राम आपके बुक में दिया हुआ है, कई बार बनाने के लिए आता है, तो ये डायग्राम भी बना के जाना। नाउ अब बात करते हैं सर्कुलर कंडक्टर की। अच्छा, सर्कुलर कंडक्टर कहाँ होता है? तो आप में से दिखता है बच्चों ने मोटर देखा होगा। मोटर का भी थोड़ा अपने छोटा सा मोटर आता है, उसको तोड़ के देखिए तो आप अंदर दिखाओ, दिखाई देगा आपको कि कॉइलिंग की गई है। कॉपर वायर की ना बहुत सारी कॉइलिंग होती है, तो उसे बोलते हैं सर्कुलर कंडक्टर या circular loop. तो magnetic field due to the current through a circular loop या सर्कुलर कंडक्टर। तो जब सर्कुलर कंडक्टर होता है, आप पंखे को देखिए, पंखे का कभी जो फैन होता है ना, पंखा जो सीलिंग फैन होता है, छत पे लगाते हैं सीलिंग फैन, उसको तोड़ के उसका प्लास्टिक को हटा के देखिए तो अंदर आप देखोगे कि बहुत सारे ना कॉपर वायर की कॉइलिंग की गई है। तो that is the circular conductor. तो अब इस पॉइंट में आपसे पूछा जा रहा है कि जो सर्कुलर कंडक्टर होता है उसका magnetic field कैसा होता है, तो इसमें भी आंसर यही आएगा, it can be represented by concentric circle at every point. यहां भी यही आएगा कि हर एक पॉइंट पर कॉन्सेंट्रिक सर्कल ही पाया जाता है। एक सर्कुलर कंडक्टर में भी magnetic field जो होता है वो कॉन्सेंट्रिक सर्कल के फॉर्म में ही पाया जाता है। लेकिन यहाँ पे एक एक्सेप्शन भी है जो मैं आपको इस पॉइंट में बताने वाला हूं। इस पॉइंट पर आपको ध्यान रखना है कि ये जो सर्कुलर जो है ना, जो सर्कुलर कॉन्सेंट्रिक सर्कल की बात कर रहे हैं, circular become larger and larger as we move away. जैसे जैसे हम पोल से दूर हटते जाएंगे ये सर्कुलर जो है बढ़ता जाएगा। देखिए पहले छोटा सर्कल है, फिर बड़ा सर्कुलर हुआ, फिर और बड़ा सर्कल हुआ। जैसे जैसे आप पोल से दूर हटोगे ये और बड़ा सर्कल होगा, फिर और लार्जर सर्कल। तो जैसे जैसे आप पोल से दूर होते जाओगे ये सर्कुलर बढ़ता जाएगा, छोटा सर्कल फिर लार्जर फिर लार्जर, जैसे जैसे पोल से हटोगे ये सर्कल बड़ा होता जाएगा। ठीक है, और अगर जब आप सेंटर में पहुंच जाओगे, बिल्कुल बीचों बीच पहुंच जाओगे, तो magnetic field आपका स्ट्रेट हो जाएगा। समझ में आया? ये वाला पॉइंट देखो यहां भी है, every point on wire carrying current, हर एक पॉइंट पर जो वायर करंट को कैरी कर रहा है would give rise to magnetic field, magnetic field rise होगा अपीयरिंग एज स्ट्रेट लाइन, वो स्ट्रेट लाइन में अपीयर होगा at centre of the loop. जब आप सेंटर में पहुंच जाओगे, सर्कुलर कंडक्टर के जब आप बीचों बीच पहुंच जाओगे, तो वहां magnetic field बिल्कुल स्ट्रेट होगा। पहला पॉइंट हमने जाना कि सर्कुलर कंडक्टर में भी magnetic field जो होता है वो कॉन्सेंट्रिक होता है, लेकिन जैसे जैसे पोल से हम हटते जाते हैं सर्कुलर फॉर्म बड़ा होता जाता है। थर्ड पॉइंट हमने जाना, जब आप सेंटर में आ जाओगे तो magnetic field बिल्कुल स्ट्रेट हो जाएगा। The direction of magnetic field, अब इसके डायरेक्शन की बात करो, जैसे हमने straight conductor बात की ना डायरेक्शन, उसके लिए तो एक नया रूल बना हुआ है राइट हैंड थंब रूल, जो हम आगे पढ़ेंगे। लेकिन अगर सर्कुलर कंडक्टर में बात करें कि सर्कुलर कंडक्टर में magnetic field का डायरेक्शन क्या होता है, the direction of magnetic field inside the loop is same, तो डायरेक्शन सेम होता है जो कि हमने पहले पढ़ा था नॉर्थ से साउथ, याद कीजिए नॉर्थ से राइज होता है, साउथ में जाके मिल जाता है, तो बिल्कुल सेम वही वाला डायरेक्शन है नॉर्थ से साउथ वाला। तो ये circular loop या सर्कुलर जो कंडक्टर होता है उसके लिए डायग्राम है। पिछले वाले पेज पे जो आपने देखा था वो straight conductor के लिए था, ये straight conductor का डायग्राम है और ये सर्कुलर कंडक्टर का डायग्राम है। तो अब तक हमने ये जान लिया कि बेसिकली साइंस में दो टाइप के कंडक्टर होते हैं, एक होता है straight conductor, एक होता है सर्कुलर कंडक्टर। straight conductor की बात करें तो उसका magnetic field जो होता है वो कॉन्सेंट्रिक होता है, उसके चारों तरफ होता है। सर्कुलर कंडक्टर में ध्यान रखना होता है कि पोल पर सर्कुलर कॉन्सेंट्रिक होता है, और दूसरा हमने जाना जैसे जैसे पोल से दूर जाओगे ये कॉन्सेंट्रिक सर्कुलर बढ़ता जाएगा और बड़ा होता जाएगा। लेकिन थर्ड पॉइंट हमने जाना कि जब सेंटर में पहुंच जाएंगे तो ये बिल्कुल स्ट्रेट हो जाएगा। जब सेंटर में पहुंच जाएंगे सर्कुलर कंडक्टर की जब सेंटर में पहुंच जाएंगे तो वहां magnetic field बिल्कुल स्ट्रेट होगा। और अगर इसके डायरेक्शन की बात करें तो डायरेक्शन सेम होता है, वही नॉर्थ से साउथ वाला, कि नॉर्थ से राइज होगा साउथ में जाएगा, नॉर्थ से राइज होगा साउथ में जाएगा। तो ये हमने सर्कुलर कंडक्टर के बारे में जाना। तो जल्दी से मैं आपको रिवाइज करा देता हूं कि हमने इस वाले पॉइंट में क्या पढ़ा। ये तो मैंने आपको रिवाइज करा दिया था ना, ये रिवाइज करा देता हूं कि जो circular loop होता है यानी सर्कुलर कंडक्टर होता है उसका magnetic field कैसा होता है। तो फर्स्ट पॉइंट मैंने बताया आपको कि जितने भी सर्कुलर कंडक्टर होते हैं उनका magnetic field जो होता है वो कॉन्सेंट्रिक सर्कल के फॉर्म में पाया जाता है। जैसे जैसे हम पोल से दूर जाते हैं तो ये सर्कुलर जो होता है वो लार्जर एंड लार्जर होता जाता है। जब हम सेंटर में पहुंच जाते हैं तो बिल्कुल स्ट्रेट, सेंटर में बिल्कुल स्ट्रेट लाइन हो जाता है। और इसके डायरेक्शन की बात करें, magnetic field की डायरेक्शन की बात करें तो वो सेम होता है नॉर्थ से साउथ। तो यहां पे हमने straight conductor भी जान लिया और सर्कुलर कंडक्टर भी जान लिया। नाउ इसमें एक पॉइंट आया था राइट हैंड थंब रूल।
जितने भी straight conductor होते हैं उसका magnetic field कॉन्सेंट्रिक होता है और उसका डायरेक्शन जानने के लिए कि भाई जो इसका magnetic field घूम रहा है ये क्लॉकवाइज घूम रहा है या एंटी क्लॉकवाइज घूम रहा है, इसके लिए हमें right hand rule समझना पड़ेगा कि right hand rule क्या होता है। तो right hand rule के लिए यहाँ पर देखिए डायग्राम भी बनाया आपके बुक में दिया हुआ है, या बाद में बना लेना, पहले मैं आपको right hand rule समझा देता हूँ होता क्या है। Right hand rule ये कहता है कि मान लीजिए आपका straight conductor है, ठीक है, ये आपका straight conductor है और आपने इसको अपने राइट हैंड में पकड़ लिया। ध्यान से सुनिए पहले, ये आपका राइट, ये आपका straight conductor है और आपने उसे राइट हैंड में पकड़ लिया इस प्रकार से, ठीक है। तो जो थंब होगा, ये जो थंब है ये आपका होगा डायरेक्शन ऑफ करंट। ये जो थंब होगा, अगर आप straight conductor को अपने राइट हैंड में होल्ड करते हो तो ये जो थंब है ये है डायरेक्शन ऑफ करंट, और बाकी चारों जो फिंगर है, ये वाले चारों फिंगर, ये है direction of magnetic field. <coughs> Sorry बच्चों, अगर हम किसी straight conductor को अपने राइट हैंड में इस प्रकार से होल्ड करें कि हमारा थंब डायरेक्शन ऑफ करंट बताए, तो अदर फोर फिंगर जो कि कंडक्टर के चारों तरफ हैं, अदर फोर फिंगर ये वाले जो कि करंट कंडक्टर के चारों ओर हैं, ये हमारा बताएगा डायरेक्शन ऑफ करंट या डायरेक्शन ऑफ magnetic field. तो देखिए, अगर ये आपका डायरेक्शन ऑफ करंट है तो magnetic field ऐसा होगा, ऊपर की तरफ आएगा, पेज से ऊपर की तरफ। ये क्वेश्चन घुमा फिरा के पूछते हैं फिजिक्स में। अगर आपका ये डायरेक्शन ऑफ करंट है तो magnetic field पेज से बाहर की तरफ आता हुआ दिखाई देगा, पेज से, ये पेज है ना, पेज से उठता हुआ दिखाई देगा। उल्टा कर लीजिए, अगर आपका डायरेक्शन ऑफ करंट ये है, ये डायरेक्शन ऑफ करंट, देखिए फिजिक्स सही है, आपको समझना है चीजों को, क्योंकि पेपर में ऐसा नहीं पूछेगा राइट हैंड थंब रूल। ये बहुत कम चांस होते हैं कि आपको डायरेक्ट क्वेश्चन पूछ ले फिजिक्स में कि what is right hand thumb rule. अगर क्वेश्चन डायरेक्ट आ जाए what, what is right hand thumb rule, तब तो आपके मजे, डायरेक्ट आप ये लिख दो कि भाई एक straight conductor है, उसको हमने राइट हैंड में पकड़ा, तो ये जो हमारा थंब है ये डायरेक्शन ऑफ करंट है, और बाकी जो फोर फिंगर है जो कि कंडक्टर के चारों ओर है ये डायरेक्शन ऑफ magnetic field है। ये तो डायरेक्ट आंसर दे दो, लेकिन ऐसा होता नहीं, क्वेश्चन घुमा फिरा के आता है। तो आपको जानना है कि अगर ये डायरेक्शन ऑफ करंट है तो बाकी चारों फिंगर जो है वो आपका magnetic field है। तो इस केस में हमारा जो करंट है वो लेफ्ट हैंड साइड पे जा रहा है, तो अगर करंट लेफ्ट हैंड साइड पे जाएगा तो आपका magnetic field inside the page, page के अंदर जाता हुआ दिखाई देगा। क्लियर हो गया? ऐसे अगर ऊपर देखिए, अगर magnetic field ऊपर जा रहा है तो आपका जो magnetic field होगा, अगर करंट ऊपर जा रहा है, अगर करंट कहां जा रहा है ऊपर, तो magnetic field इसे बोलते हैं एंटी क्लॉकवाइज, ये एंटी क्लॉकवाइज घूमेगा। और अगर उल्टा कर दो आप कि करंट नीचे है तो इसे बोलेंगे क्लॉकवाइज। ठीक है, तो चारों आपको याद रखना है, राइट हैंड थंब रूल में चारों पॉइंट आपको याद रखना है। तो पहले एक बार हम right hand rule समझ लेते हैं, उसके बाद मैं आपको दोबारा रिपीट करता हूं डायरेक्शन के बारे में। देखिए क्या कहता है, Imagine you are holding a current carrying straight conductor. Image करो कि आपने होल्ड कर रखा है एक straight conductor को इन योर राइट हैंड, अपने राइट हैंड में। आपको सोचना है कि आपने अपने राइट हैंड में, अपने राइट हैंड के अंदर आपने straight conductor को होल्ड कर रखा है, ठीक है, यहाँ तक समझ में आ गया। नाउ सच डैट, इस प्रकार से the thumb is pointing toward the direction of current, इस प्रकार से कि जो थंब है वो डायरेक्शन ऑफ करंट को बताता है। थंब क्या बताता है? Direction of current. Then the fingers wrapped around the conductor, तब जो बाकी फिंगर होंगे, चार फिंगर जो कि कंडक्टर के चारों ओर रैप्ड हैं, घेरे हुए हैं, give the direction of magnetic field. तो बाकी जो ये चार फिंगर हैं ये आपको magnetic field के डायरेक्शन के बारे में बताएँगे। इमेज करो कि you are holding a straight conductor in your right hand, अपने राइट हैंड में आपने straight conductor होल्ड कर रखा है, सच डैट, इस प्रकार से thumb is pointing toward the direction of current, जो थंब है वो डायरेक्शन ऑफ करंट, ये डायरेक्शन ऑफ करंट है। Then the fingers wrapped around the conductor, तो बाकी जो चार फिंगर हैं जो कि कंडक्टर के चारों ओर हैं, give the direction of magnetic field, ये magnetic field है और ये डायरेक्शन ऑफ करंट है। This is the direction of current, this is the direction of magnetic field. Clear हो गया? अब चाहो तो आप इसका डायग्राम भी बना सकते हो समझने के लिए, या अगर समझ में आ गया तो डायग्राम की नीड नहीं है, ठीक है। अब एक बार जल्दी से हम समझ लेते हैं कि हमने इस पेज पर क्या-क्या जाना, ठीक है। एक बार रिवाइज करा देता हूं। मैंने आपको इस पेज पे ये समझाया बच्चों कि जब हमारा सर्कुलर कंडक्टर होता है, मैं आपको सर्कुलर कंडक्टर के बारे में बता रहा था कि बिल्कुल कंसेंट्रिक सर्कल ही होता है इसमें, लेकिन जैसे जैसे हम पोल से दूर जाएँगे ये सर्कल बड़ा होता जाएगा और सेंटर में आकर ये बिल्कुल स्ट्रेट हो जाएगा, ठीक है। ये बात आपको समझाई थी, अ, circular loop के अंदर। उसके बाद राइट हैंड थंब रूल था कि आपने straight conductor को अपने राइट हैंड में रखा है, तो ये जो थंब है ये डायरेक्शन ऑफ करंट है और बाकी चार जो फिंगर है वो आपका डायरेक्शन ऑफ magnetic field है। अब एक बार आगे बढ़ने से पहले देखो बच्चों, आप ये समझिए फिजिक्स है और फिजिक्स में बार बार कह रहा हूँ चीजों को समझना है, रटना नहीं है, क्योंकि क्वेश्चन जो है घुमा फिरा के आते हैं। ये straight conductor है, अगर आपका करंट लेफ्ट हैंड साइड पे है तो आपका जो magnetic field होगा वो पेज से बाहर आता हुआ दिखाई देगा। अगर आपका करंट जो है वो लेफ्ट हैंड साइड में, इस प्रकार से लेफ्ट हैंड साइड में है, तो आपका जो magnetic field है वो पेज के अंदर जाता हुआ दिखाई देगा। अगर आपका magnetic field अपवर्ड है तो आपका जो, अगर सॉरी, अगर आपका इलेक्ट्रिक करंट का डायरेक्शन अपवर्ड है तो आपका magnetic field जो होगा वो इस तरफ एंटी क्लॉकवाइज होगा और ये वाला, ये वाला पार्ट होगा। अगर करंट ऊपर है तो आपका एंटी क्लॉकवाइज होगा और अगर आपका करंट नीचे की तरफ है तो ये magnetic field जो होता है वो क्लॉकवाइज होता है, ठीक है। इस बात का ध्यान रखना, इसी चीज को घुमा फिरा के पूछा जाता है। नाउ नेक्स्ट टॉपिक हमारे पास है Factor affecting magnetic field of a conductor, वो कौन-कौन से फैक्टर है जो magnetic field को इफेक्ट करता है। तो अगर आपने ध्यान से देखा होगा तो आप इस क्वेश्चन का आंसर खुद भी दे सकते हो। Magnetic field को इफेक्ट करने वाला पहला फैक्टर होता है करंट। देखिए, जितना ज्यादा करंट प्रोवाइड करोगे उतना ज्यादा magnetic field होगा, सीधी सी बात है भाई। जितना ज्यादा मैं करंट प्रोवाइड करूँगा उतना बड़ा magnetic field होगा। तो magnetic field को इफेक्ट करने वाला पहला फैक्टर है करंट। दूसरा है डिस्टेंस ऑफ कंडक्टर। मैंने आपको बताया था जितना ज्यादा डिस्टेंस बढ़ता जाएगा magnetic field की पावर उतनी कमजोर होती जाएगी। तीसरा है नंबर ऑफ टर्न, जिसे हम बोलते हैं नंबर ऑफ कॉइलिंग, कि आपने कितनी बार जो है कॉइलिंग करी है, यानी कंडक्टर को चारों तरफ, अ, घुमाया है। तो नंबर ऑफ कॉइलिंग पे भी डिपेंड करता है। तो कम से कम तीन फैक्टर तो आपको याद कर लेना है, बाकी चौथा भी मैं आपको बताऊँगा अभी। पहले तीन फैक्टर याद कर लीजिए। किसी भी magnetic field को इफेक्ट करने वाले कम से कम तीन फैक्टर होते हैं। पहला होता है current. Magnetic field directly proportion to the current passing through the conductor. Magnetic field directly proportional होता है करंट के। इस लाइन का यह मतलब है कि जितना ज्यादा करंट होगा उतना ज्यादा magnetic field होगा। Magnetic field inversely proportion to the distance of conductor. जितना ज्यादा डिस्टेंस होगा उतना कम magnetic field होगा। Magnetic field directly proportional होता है नंबर ऑफ टर्न्स के। जितने बार टर्न्स होंगे, जितनी बार कॉइलिंग बढ़ती जाएगी, magnetic field उतना ज्यादा बढ़ता जाएगा। इसके अलावा magnetic field जो होता है वो एडिटिव होता है नेचर। Magnetic field additive होता है नेचर में। नेचर का इसका ये मतलब है कि जितना ज्यादा आप टर्न करोगे ना, जितना ज्यादा कॉइलिंग करते जाओगे, उतना ज्यादा magnetic field और बढ़ता जाएगा। ये इस, इसका मतलब ये भी है। तो कई बार एग्जाम में पूछा जाता है कि what is the meaning by magnetic field is additive in nature, explain. कि magnetic field एडिटिव होता है नेचर, इसका एक्सप्लेन करो। तो आप बताओगे magnetic field of one loop, magnetic field जो होगा एक लूप का, यानी एक बार जो घुमाएँगे उसका जो magnetic field होगा add up to magnetic field of another loop. वो दूसरे magnetic field, अगर मान लो एक बार मैंने इसे, अ, कॉइलिंग करी कॉपर वायर की, अगर मैंने एक बार कॉइलिंग करी कॉपर वायर की तो उसका जो magnetic field होगा जब दूसरी बार कॉइलिंग करूँगा तो और ज्यादा बढ़ जाएगा, यानी magnetic field और इंक्रीज हो जाएगा। जब तीसरी बार कॉइलिंग करूँगा तो magnetic field और बढ़ता जाएगा, यानी जैसे जैसे मैं कॉइलिंग बढ़ाता जाऊँगा magnetic field और बड़ा होता जाएगा। This is because the current in each circular, circular turn. ऐसा इसलिए होता है क्योंकि हर जो करंट होता है ना हर एक सर्कुलर टर्न में वो सेम डायरेक्शन में फ्लो होता है। तो magnetic field जो होता है वो एडिटिव होता है नेचर में। इसका मतलब है जितनी बार आप कॉपर वायर को इसके चारों तरफ घुमाते जाओगे उतना ज्यादा आपका magnetic field बढ़ता चला जाएगा। तो ये आपको याद रखना है वो कौन-कौन से फैक्टर हैं जो magnetic field को इफेक्ट करते हैं। उसके बाद अगला टॉपिक है solenoid, जो हम पढ़ने वाले हैं।
Now solenoid क्या होता है, तो solenoid समझ लेते हैं होता क्या है। A coil of many circular turn, जब आप सर्कुलर टर्न में कॉइलिंग करते हैं किसी इंसुलेटेड कॉपर वायर को, अगर आप किसी इंसुलेटेड कॉपर वायर को सर्कुलर टर्न में कॉइलिंग करते हैं, wrap closely in a cylindrical form, जो कि सिलेंड्रिकल फॉर्म में होता है, उसे बोलते हैं solenoid. सर जी इसका मतलब क्या है? देखिए आप एक बात बताइए, आपने पेन का स्प्रिंग देखा है? जो पेन होता है उसका स्प्रिंग आपने देखा है? बिल्कुल एज इट इज वो solenoid है। बेस्ट एग्जांपल है solenoid का। जो पेन का स्प्रिंग होता है ना, जो पेन हम लोग यूज करते हैं, स्प्रिंग वाला पेन जो यूज करते हैं हम लोग, उसका स्प्रिंग सिलंकी आप ध्यान से देखना, वो solenoid है। उसी प्रकार से अगर किसी कॉपर वायर को, किसी कॉपर वायर को सर्कुलर फॉर्म में टर्न किया जाए, यानी किसी कॉपर वायर को अगर हम टर्न करेंगे, कॉइलिंग ऑफ कॉपर वायर, अगर कॉपर वायर को हम कॉइलिंग करेंगे सिलेंड्रिकल फॉर्म में, अगर किसी कॉपर वायर को मान लीजिए कि मैं इसके ऊपर कॉपर वायर को लपेट दूं, कॉपर वायर को इसके ऊपर गोल गोल लपेट दूं, इसको हटा दूं, तो जो सिलेंड्रिकल फॉर्म में जो आपने कॉपर वायर की कॉइलिंग करी है ना, उसको solenoid कहते हैं। A coil of many circular turn, उसमें बहुत सारे, बहुत सारे सर्कुलर टर्न होंगे जो कि किसी कॉपर वायर से द्वारा किए जाएंगे, और wrapped closely in a cylindrical form, और सिलेंड्रिकल फॉर्म में होगा। तो आपने सिलंकी देखा ना, स्प्रिंग देखा ना, वो बिल्कुल सिलेंड्रिकल फॉर्म में होता है, और आपने देखा गोल गोल उसमें कॉपर वायर की तरह लपेटा होता है, तो दैट इज solenoid, उसे solenoid कहते हैं। और साइंस में solenoid का बहुत ज्यादा यूज होता है। तो इस पेज पे हमने क्या क्या जाना, एक बार जल्दी से रिवाइज करा देता हूं, फिर मैं आगे बढ़ जाऊंगा। मैंने आपको बताया कि magnetic field को कौन-कौन से फैक्टर इफेक्ट करते हैं। तो magnetic field डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है करंट के, जितना ज्यादा करंट उतना ज्यादा magnetic field. Magnetic field inversely proportional होता है डिस्टेंस का, जितना ज्यादा डिस्टेंस उतना कम magnetic field. Magnetic field directly proportional होता है नंबर ऑफ टर्न्स के, जितना ज्यादा टर्न्स घुमाते जाओगे magnetic field उतना बढ़ता जाएगा। Magnetic field एडिटिव होता है नेचर का, एडिटिव होता है नेचर से, क्योंकि magnetic field में एक लूप का जो magnetic field होगा, जब आप एक बार घुमाओगे उसका जो magnetic field होगा वो ऐड हो जाएगा दूसरे बार, जब तीसरी बार, चौथी, जितना ज्यादा आप टर्न घुमाते जाओगे magnetic field उतना ज्यादा बढ़ता जाएगा। दिस इज बिकॉज ऐसा इसलिए होता है क्योंकि करंट जो होता है ना, हर एक सर्कुलर टर्न में, हर एक सर्कुलर टर्न में जो करंट होता है उसका डायरेक्शन सेम होता है, इसलिए magnetic field जो होता है एडिटिव होता है नेचर। एडिटिव इन नेचर का मतलब है जितना ज्यादा टर्न घुमाता जाऊंगा उतना ज्यादा magnetic field बनता जाएगा। Solenoid का मतलब था कि कॉपर वायर से, कॉपर वायर से सिलेंड्रिकल फॉर्म में, सिलेंड्रिकल फॉर्म में कॉपर वायर से कॉइलिंग करनी है। तो जब सिलेंड्रिकल फॉर्म में कॉपर वायर से मैं कॉइलिंग करूंगा, coiling of copper wire in cylindrical form, आप बोल भी सकते हो मेरे साथ, Coiling of copper wire in cylindrical form. अगर कॉपर वायर से मैं सिलेंड्रिकल फॉर्म में कॉइलिंग करता हूं तो दिस इज कॉल्ड solenoid. इसको solenoid बोला जाता है, साइंस की लैंग्वेज इसको solenoid कहते हैं। अब solenoid की प्रॉपर्टी हम पढ़ेंगे तो solenoid की प्रॉपर्टी वही होती है जो एक magnet की प्रॉपर्टी होती है। आपको याद है magnetic field या magnet की प्रॉपर्टी क्या क्या बताई थी? इसमें दो पोल होते हैं, नॉर्थ एंड साउथ, याद कीजिए। तो solenoid में दो पोल होते हैं, नॉर्थ एंड साउथ। फिर हमने जाना था कि magnetic field नॉर्थ से साउथ जाता है, तो solenoid में भी यही होता है कि magnetic field नॉर्थ से साउथ होता है। जिसने स्टार्टिंग से वीडियो देखा, अगर आपने, अ, magnetic field या magnetic field लाइन या, अ, magnet के बारे में जाना है तो आपको solenoid अपने आप समझ में आ जाएगा। solenoid एक तरह से आर्टिफिशियल magnet है जो आर्टिफिशियल magnet की तरह काम कर रहा है। जैसे, अ, magnet में दो पोल थे, तो यहाँ पे solenoid में भी दो पोल होते हैं, नॉर्थ साउथ। magnetic field आपको याद होगा नॉर्थ से साउथ में जाता है, तो solenoid में भी magnetic field नॉर्थ से साउथ में ही जाता है। आपको याद होगा मैंने बताया था magnet के अंदर, इनसाइड द magnet जो magnetic field होता है वो साउथ से नॉर्थ जाता है, तो solenoid में भी यही होता है। solenoid के अंदर, solenoid के अंदर magnetic field साउथ से नॉर्थ में ही जाता है। तो सारे पॉइंट वही हैं जो magnet या magnetic field के पढ़े थे ना, वही आपको solenoid में भी जानने को मिलेगा। तो अगर आपके एग्जाम आता है प्रॉपर्टीज ऑफ solenoid, कि solenoid की प्रॉपर्टीज बताओ, तो आप रट नहीं सकते हो, आप डायरेक्ट इसका आंसर खुद भी बना सकते हो। Magnetic field of a solenoid, एक solenoid का जो magnetic field होता है इज सिमिलर, वो सिमिलर होता है that of a bar magnet, bar magnet की तरह। देखो पहला पॉइंट ही बोल दिया, solenoid का जो magnetic field होता है बिल्कुल magnet की तरह ही काम करता है। Magnetic field is uniform inside the solenoid, magnetic field जो होता है यूनिफॉर्म होता है इनसाइड द solenoid, solenoid के अंदर, and represented by parallel field line. और solenoid के अंदर जो होता है बच्चों, solenoid के अंदर magnetic field जो होता है वो पैरेलल फॉर्म में पाया जाता है। आप ऐसा समझ लो कि ये solenoid है, मैं आपको समझा देता हूं इस प्रकार से, ये समझिए कि ये solenoid है, ठीक है। तो solenoid के अंदर magnetic field जो होता है वो पैरेलल फॉर्म में पाया जाता है। solenoid के अंदर magnetic field पैरेलल लाइन में पाया जाता है, और ये बहुत ज्यादा एग्जाम में आता है। solenoid के अंदर magnetic field पैरेलल लाइन में पाया जाता है, ये आपसे बोला गया है। Magnetic field uniform inside the solenoid, solenoid के अंदर यूनिफॉर्म फॉर्म में होता है, मतलब हर जगह सेम magnetic field होगा, और रिप्रेजेंट किया जाता है पैरेलल फॉर्म में। अगर डायरेक्शन की बात करें magnetic field की, डायरेक्शन की बात करें तो आउटसाइड द solenoid, solenoid के बाहर क्या होगा, नॉर्थ टू साउथ। ये हम पहले ही पढ़ चुके हैं कि नॉर्थ से राइज होता है, साउथ में जाके एंड हो जाता है। इनसाइड द solenoid, solenoid के अंदर क्या होता है तो साउथ टू नॉर्थ, ये पहले ही पढ़ चुके हैं।
कि magnet के अंदर magnetic field साउथ से नॉर्थ जाता है। तो जिसने magnet पर रखा है उसको प्रॉपर्टीज ऑफ solenoid अपने आप भी समझ में आ सकता है। नॉर्थ से राइज होता है, साउथ में जाता है, solenoid के अंदर साउथ से नॉर्थ में आता है, हम सबने पढ़ रखा है ये। आगे solenoid कैन बी यूज। अब solenoid का इस्तेमाल क्या होता है? तो solenoid का इस्तेमाल किया जाता है टू मैग्नेटाइज अ magnet, एक मैग्नेटिक लाइक सॉफ्ट आयरन को मैग्नेटाइज करने के लिए। अगर मुझे किसी चीज को magnet बनाना है, magnet में कन्वर्ट करना है, तो solenoid का इस्तेमाल होगा। अब कैसे इस्तेमाल होगा तो अब ये भी समझ लीजिए। देखिए मेरे पास ये solenoid था, क्या था ये? solenoid. मैंने एक solenoid बनाया, ये मेरे पास एक solenoid है। पहले आप solenoid को अच्छे समझिए। Coiling of copper wire, copper wire की कॉइलिंग करनी है in cylindrical form. Coiling of copper wire in a cylindrical form is called solenoid. अब अगर solenoid के अंदर हमने डाल दिया सॉफ्ट आयरन, अगर आपने solenoid के अंदर डाल दिया सॉफ्ट आयरन, तो ये जो सॉफ्ट आयरन है ये magnet बन जाएगा, क्योंकि magnetic field बना रहा है ना ये, ये पूरा क्या बना रहा है? Magnetic field. आपने इसमें डाल दिया सॉफ्ट आयरन, तो ये magnet बना देगा। जब तक करंट रहेगा इसके अंदर ये magnet के रूप में काम करेगा। जब तक solenoid में करंट रहेगा सॉफ्ट आयरन magnet की तरह काम करेगा। तो solenoid का इस्तेमाल किया जाता है किसी भी चीज को मैग्नेटाइज में कन्वर्ट करने के लिए, उसे magnet बनाने के लिए। तो यहीं पर यहां पर क्वेश्चन आता है solenoid का यूज क्या है? तो इसका यूज होता है to magnetize a magnetic like soft iron, किसी चीज को मैग्नेटाइज में कन्वर्ट करने के लिए, जैसे कि सॉफ्ट आयरन जैसी चीजों को मैग्नेटाइज बनाने के लिए solenoid का इस्तेमाल किया जाता है। क्या आपको solenoid क्लियर हो गया? मैं आपको लास्ट बार समझा रहा हूं। पहले बच्चों solenoid का मतलब समझिए। हम क्या करते हैं, कॉपर वायर की कॉइलिंग करते हैं, तो ये solenoid है, ठीक है। अब solenoid की प्रॉपर्टी क्या है? तो solenoid की पहली प्रॉपर्टी, ये एक bar magnet की तरह काम करता है। जैसे bar magnet होता है वैसा solenoid होता है। solenoid के अंदर magnetic field पैरेलल फॉर्म में पाया जाता है, ये दूसरा हो गया। ये पहला था bar magnet, दूसरा है पैरेलल फॉर्म में पाया जाता है। तीसरा, solenoid के बाहर magnetic field नॉर्थ से साउथ की तरफ जाता है, लेकिन solenoid के अंदर ये साउथ से नॉर्थ, साउथ से नॉर्थ की तरफ जाता है। ये थर्ड प्रॉपर्टी हो गया। फोर्थ, हम इसका इस्तेमाल क्या करते हैं, यूज क्या करते हैं solenoid का? तो हम इसका इस्तेमाल करते हैं किसी चीज को मैग्नेटाइज करने के लिए। और मैग्नेटाइज में कोई भी चीज आ सकता है, जैसे कि हमने एग्जांपल दिया सॉफ्ट आयरन। हम सॉफ्ट आयरन का इस्तेमाल करते हैं solenoid के अंदर ताकि इसको मैग्नेटाइज किया जा सके, और इसकी पावर का हम इस्तेमाल करते हैं जो हम आगे पढ़ेंगे इलेक्ट्रिक मोटर वगैरह में।
ठीक है। नाउ अब आगे बढ़ने से पहले नेक्स्ट पॉइंट पे आने वाले, जो कि अगला टॉपिक है इलेक्ट्रोमैग्नेट। इससे पढ़ने से पहले आपको लास्ट बार समझा रहा हूं। अब आपको के solenoid इतना बार बार क्यों समझा रहे हैं सर? क्योंकि पूरा चैप्टर में solenoid ही सबसे ज्यादा पेपर में आता है। देखिए solenoid आपके पास है, ठीक है। अब बच्चों यहां पे कॉन्सेप्ट समझना, यह आपके पास एक solenoid है, ठीक है। अगर आपने इसके अंदर डाल दिया सॉफ्ट आयरन, तो ये जो सॉफ्ट आयरन आपने डाला है ये magnet बन जाएगा जब तक करंट रहेगा। तो इसे बोलते हैं इलेक्ट्रोमैग्नेट, इसे बोलते हैं इलेक्ट्रोमैग्नेट। ये तभी तक magnet रहेगा जब तक करंट रहेगा, इसलिए इसे बोलते हैं इलेक्ट्रोमैग्नेट। यानी आप इलेक्ट्रिसिटी से magnet बना रहे हो, तो जब तक इसमें करंट रहेगा ये magnet रहेगा, that is called electromagnet. लेकिन अगर आपने सॉफ्ट आयरन की जगह solenoid के अंदर, solenoid के अंदर अगर आपने सॉफ्ट आयरन की जगह carbon steel, carbon steel, chromium steel, chromium steel, alnico, ये सब आप एलॉय का नाम है। अगर आपने solenoid के अंदर carbon steel, chromium steel, alnico का इस्तेमाल करा तो ये परमानेंट magnet बन जाएगा। मतलब एक बार करंट दे दो, ये हमेशा के लिए परमानेंट magnet बन जाएगा। ये आपको बस ए, इसमें क्या होता है, इसमें जब तक करंट है ये तब तक magnet है। इसमें एक बार करंट दे दो ये हमेशा के लिए magnet बन जाएगा। अगर आपने सॉफ्ट आयरन का इस्तेमाल किया है तो वो इलेक्ट्रोमैग्नेट बनाएगा। अगर आपने कार्बन स्टील, क्रोमियम स्टील और एल्निको का इस्तेमाल किया है तो this is called permanent magnet. ये परमानेंट magnet बनाने का मेथड होता है और ये सब solenoid की वजह से पॉसिबल है। क्लियर हो गया? नाउ टॉपिक पे आते हैं कि इलेक्ट्रोमैग्नेट क्या होता है। देखिए नाम से ही जाहिर होता है, इलेक्ट्रोमैग्नेट यानी इलेक्ट्रिसिटी का इस्तेमाल करके magnet बनाना। और इलेक्ट्रिसिटी का इस्तेमाल करके magnet कैसे बनाते हैं, मैंने अभी आपको बताया कि solenoid के अंदर या तो आप सॉफ्ट आयरन रख दो, या solenoid के अंदर आप chromium steel, alnico, carbon steel, इनमें से कुछ भी रख दो। अगर आप इलेक्ट्रिसिटी दोगे उसको तो वो magnet में उसे कन्वर्ट कर देगा। तो आप इलेक्ट्रिसिटी से magnet बना रहे हो, तो जब इलेक्ट्रिसिटी से magnet बनाओगे तो उसे क्या बोलेंगे, electromagnet. An electromagnet is a type of magnet. Electromagnet एक टाइप का, एक टाइप का magnet है इन विच जिसमें the magnetic field is produce, magnetic field produce किया जाता है मैंने इलेक्ट्रिक करंट, इलेक्ट्रिक करंट के द्वारा magnetic field प्रोड्यूस किया जाता है। अब आपसे पूछा जाएगा कि इलेक्ट्रोमैग्नेट और परमानेंट magnet में डिफरेंस बताओ, तो मैं पहले कुछ डिफरेंस आपको पर्सनल रूप पे बता देता हूं, फिर मैं आपको नोट्स का भी बता दूंगा। देखिए आप समझिए इस चीज से कि आपके पास एक इलेक्ट्रोमैग्नेट है और एक आपके पास परमानेंट magnet. एक है इलेक्ट्रोमैग्नेट, एक होता है परमानेंट magnet. दोनों में क्या डिफरेंस है? पहला डिफरेंस, अगर आपने solenoid के अंदर सॉफ्ट आयरन डाला है तो वो इलेक्ट्रोमैग्नेट बनेगा। अगर आपने solenoid के अंदर carbon steel, chromium steel, alnico डाला है तो वो परमानेंट magnet बनेगा। इलेक्ट्रोमैग्नेट ज्यादा पावरफुल होता है, इसको आप टच नहीं कर सकते, ये इतना स्ट्रांग होता है कि बहुत तगड़ा शॉक देता है। जबकि परमानेंट magnet इतना ज्यादा स्ट्रांग नहीं होता, आप उसे छू सकते हो एक बार magnet बनाने के बाद। इलेक्ट्रोमैग्नेट जो होता है उसकी पावर को आप जब चाहो बढ़ा सकते हो, जब चाहो घटा सकते हो, ये आपके हाथ में है। लेकिन परमानेंट magnet की पावर को ना तो बढ़ाया जा सकता ना घटाया जा सकता। इलेक्ट्रोमैग्नेट तभी तक magnet है जब तक उसमें करंट है। इलेक्ट्रोमैग्नेट तभी तक magnet है जब तक उसमें करंट है, इसलिए इसको टेम्परेरी magnet बोलते हैं। जबकि परमानेंट magnet में करंट हो या ना हो, यह हमेशा के लिए magnet है, इसलिए उसे बोलते हैं परमानेंट magnet. ये टेम्पररी magnet होता है, ये परमानेंट magnet होता है। चार डिफरेंस पता लग गया। इलेक्ट्रोमैग्नेट बनाने के लिए सॉफ्ट आयरन, परमानेंट magnet बनाने के लिए कार्बन स्टील, क्रोमियम स्टील, ये देखो ये लिखा हुआ मैंने, ये रहा। इलेक्ट्रोमैग्नेट बनाने के लिए सॉफ्ट आयरन और परमानेंट magnet बनाने के लिए carbon steel, chromium steel, alnico, इनका इस्तेमाल होता है। इलेक्ट्रोमैग्नेट ज्यादा पावरफुल है, परमानेंट magnet कम पावरफुल होता है। इलेक्ट्रोमैग्नेट की पावर को बढ़ा और घटा सकते हो, परमानेंट magnet की पावर को बढ़ा और घटा नहीं सकते। इलेक्ट्रोमैग्नेट टेम्पररी magnet होता है, जबकि परमानेंट magnet परमानेंट magnet होता है। इलेक्ट्रिक करंट हो या ना हो, ये magnet के रूप में काम करता है। आप इसके पोल को, जो North Pole and South Pole होता है, उसको जब मर्जी रिवर्स कर सकते हो, उल्टा कर सकते हो। इलेक्ट्रोमैग्नेट के पोल को जब मर्जी रिवर्स किया जा सकता है, जबकि परमानेंट magnet के जो पोल होता है that can not be reverse, उनको रिवर्स नहीं किया जा सकता। तो पांच डिफरेंस शॉर्ट में समझाया मैंने आपको। लास्ट बार समझ लीजिए, यहां पर यूज होता है आपके लिए सॉफ्ट आयरन, यहां carbon steel, chromium steel, alnico. इसकी ये पावरफुल ज्यादा होता है, पावरफुल कम होता है, इसकी पावर को बढ़ाया घटाया जा सकता है, इसकी पावर को आप इंक्रीज डिक्रीज नहीं कर सकते। ये टेम्पररी magnet के रूप में काम करता है, जब तक करंट है तब तक magnet है। ये परमानेंट magnet के रूप में काम करता है, करंट हो या ना कहो ये magnet ही होगा। इसके पोल को रिवर्स किया जा सकता है, इसके पोल को रिवर्स नहीं किया जा सकता। तो ये सब डिफरेंस है, चीजों को समझिए तो याद जल्दी होता है। इट इज टेम्पररी magnet, ये टेम्पररी magnet होता है, सो कैन बी इजिली डीमैग्नेटाइज, तो इसको जब मर्जी आप डीमैग्नेटाइज कर सकते हो। करंट बंद कर दो, डीमैग्नेटाइज हो गया। Can not be easily demagnetise, जबकि इसको आसानी से डीमैग्नेटाइज नहीं किया जा सकता। स्ट्रेंथ कैन बी वेरिड, इसका स्ट्रेंथ बढ़ा और घटा सकते हो। स्ट्रेंथ इज फिक्स, इसका स्ट्रेंथ जो होता है फिक्स होता है, उसको आप इंक्रीज और डिक्रीज नहीं कर सकते। नेक्स्ट पेज पे और भी डिफरेंस है, और डिफरेंस है।
Polarity, polarity can be reverse, इसके पोल को आप जब मर्जी रिवर्स कर सकते हो। Polarity can not be reverse, इसके पोल को आप रिवर्स नहीं कर सकते हो। जनरली स्ट्रॉन्ग magnet, ये स्ट्रॉन्ग होता है, जनरली वीक magnet, ये वीक magnet होता है, जो मैं आपको पहले भी बता चुका हूं। तो जल्दी से रिवाइज कर लेते हैं कि इस पेज पर हमने क्या-क्या जाना। मैंने आपको solenoid की प्रॉपर्टी बताई। पहली प्रॉपर्टी बताई ये bar magnet के रूप में काम करता है। दूसरा बताया solenoid के अंदर पैरेलल फील्ड लाइन पाई जाती है। अगर हम आउटसाइड द solenoid देखें तो magnetic field line north to south जाती है, इनसाइड द solenoid देखें तो magnetic field south to north जाती है। magnet solenoid का इस्तेमाल करते हैं मैग्नेटाइज करने के लिए किसी चीज को, जैसे कि सॉफ्ट आयरन। इलेक्ट्रोमैग्नेट, जब हम इलेक्ट्रिसिटी का इस्तेमाल करके magnet बनाते हैं तो that is called electromagnet. दो टाइप के magnet होते हैं, इलेक्ट्रोमैग्नेट और परमानेंट magnet, जो मैंने आपको यहां भी समझाया था अलग से। ये टेम्पररी magnet होता है, इसको डीमैग्नेटाइज कर सकते हो, इसको डीमैग्नेटाइज, डीमैग्नेटाइज आसानी से नहीं कर सकते। इसकी स्ट्रेंथ को बढ़ा और घटा सकते हैं, इसकी स्ट्रेंथ जो होती है फिक्स होती है, इट कैन नॉट बी चेंज। इसकी पोलैरिटी को आप जब मर्जी रिवर्स कर सकते हो, इसकी पोलैरिटी को आप रिवर्स नहीं कर सकते। ये स्ट्रॉन्ग magnet होता है, ये वीक magnet होता है। क्लियर हो गया? नाउ टॉपिक नंबर नेक्स्ट आता है एम्पियर्स लॉ, एम्पियर का नियम या force on a current carrying conductor. एक कंडक्टर क्या फोर्स महसूस करता है एक magnetic field के अंदर? Force on a current carrying conductor, force on a current carrying conductor, current को कैरी करने वाला कंडक्टर, एक तार है उसके अंदर करंट है तो उसको बोलेंगे करंट कैरिंग कंडक्टर। करंट को कैरी करने वाला कंडक्टर जो है वो क्या फोर्स महसूस करेगा जब उसे magnetic field में रखा जाएगा? इसका लॉ दिया था एम्पियर ने, Andre Marie Ampere. That is why it is also called Ampere's law. इसके, इसलिए इसको एम्पियर्स लॉ के नाम से भी जाना जाता है। उन्होंने बताया कि अगर कंडक्टर को magnetic field के अंदर रख देंगे, अगर कंडक्टर को magnetic field के अंदर रखेंगे तो कंडक्टर क्या फोर्स महसूस करेगा, इसके ऊपर एक्सपेरिमेंट आपके बुक में दिया हुआ है जो मैं आपको समझाने वाला हूं। ठीक है, देखिए उन्होंने दुनिया को बताया कि मान लीजिए आपके पास ये magnet है, पहले समझ लीजिए ये आपके पास magnet है। ठीक है, मैं आपको अलग से पेज पे भी समझा देता हूं। फिजिक्स है ना तो थोड़ा आपको डिटेल में समझना होता है फिजिक्स को, रट लोगे तो पेपर में फिर क्वेश्चन घुमा फिरा के आएंगे। ये आपके पास magnet है, ठीक है, ये आपके पास magnet है और ये मान लीजिए कंडक्टर है। तो नॉर्मली क्या होगा, magnet कंडक्टर को अपनी ओर अट्रैक्ट कर लेगा, magnet कंडक्टर को अपनी ओर अट्रैक्ट कर लेगा क्योंकि magnetic field के अंदर है। लेकिन अगर इस कंडक्टर को अगर हमने कर, बैटरी से कनेक्ट कर दिया अगर इसमें करंट दे दिया, current carry conductor, current carry conductor, इसके अंदर इलेक्ट्रिक करंट डाल दिया आपने, तो फिर क्या होगा? तो फिर ये अट्रैक्ट नहीं कर पाएगा इसको। ये बताया था एम्पियर्स लॉ ने। एम्पियर्स लॉ ने यानी एम्पियर ने ये देखा कि जब किसी कंडक्टर को magnetic field के अंदर रखा जाता है तो ये क्या फोर्स महसूस करता है। तो एम्पियर को पता चला कि magnetic field conductor पे फोर्स लगाएगा, magnetic field conductor पे फोर्स लगाएगा, तो कंडक्टर भी अपोजिट फोर्स लगाता है magnetic field पे। मैं फिर से रिपीट कर देता हूं, magnetic field conductor पे फोर्स लगाता है तो कंडक्टर भी अपोजिट फोर्स लगाता है magnetic field पे। कंडक्टर मैग्नेटिक जो सॉरी magnetic field जो है वो कंडक्टर पे फोर्स लगाता है, तो कंडक्टर भी magnetic field पे अपोजिट फोर्स लगाता है। दूसरी बात पता लगी कि जब ये एक दूसरे पे परपेंडिकुलर होते हैं तो मैक्सिमम डिस्प्लेसमेंट होती है, यानी सबसे ज्यादा फोर्स लगता है। सबसे ज्यादा एक दूसरे पे फोर्स कब लगाते हैं? जब ये एक दूसरे पे परपेंडिकुलर होते हैं तो मैक्सिमम डिस्प्लेसमेंट होता है, एक दूसरे को सबसे ज्यादा दूर फेंकते हैं, ये एक दूसरे को सबसे ज्यादा रिपेल करते हैं जब एक दूसरे पे परपेंडिकुलर होते हैं। तीसरी बात यहां पता लगी, जो करंट होता है, करंट का डायरेक्शन और उसके फोर्स का डायरेक्शन एक दूसरे के अपोजिट होता है। इस लॉ से यह पता लगा कि करंट का डायरेक्शन और उसके फोर्स का डायरेक्शन एक दूसरे के अपोजिट होता है, यानी करंट अगर ऊपर जा रहा है, करंट का डायरेक्शन अगर ऊपर है तो करंट द्वारा लगने वाला फोर्स का डायरेक्शन नीचे होगा। ये तीन बातें हमें पता लगी थी। फर्स्ट, एक magnet लीजिए जिसका अपना एक magnetic field है, एक कंडक्टर लीजिए, तो magnet क्या करेगा, कंडक्टर को अपनी ओर अट्रैक्ट कर लेगा। लेकिन अगर इसी कंडक्टर को किसी बैटरी से कनेक्ट कर दिया जाए, इसमें करंट डाल दिया जाए, यानी इसे बोलेंगे करंट कैरी कंडक्टर, जो हमने हेडिंग में पढ़ा था, करंट कैरी कंडक्टर, करंट को कैरी करने वाला कंडक्टर, अगर इसके अंदर करंट डाल दोगे तो तब एम्पियर ने देखा कि जितना फोर्स magnetic field conductor पे लगा रहा है उतना ही फोर्स कंडक्टर अपोजिट डायरेक्शन में magnetic field पे लगा रहा है। पहली चीज ये समझ में आई। दूसरा, ये एक दूसरे पे मैक्सिमम फोर्स तब लगाते हैं जब एक दूसरे पे परपेंडिकुलर हो, तो मैक्सिमम डिस्प्लेसमेंट होती है एक दूसरे के खिलाफ, तो परपेंडिकुलर वाला केस। थर्ड हमें समझ में आया कि इलेक्ट्रिक करंट का डायरेक्शन और उसके फोर्स का डायरेक्शन एक दूसरे के अपोजिट होता है। तो यहां पर तीन चीजें हमें समझना है। इसको एम्पियर्स लॉ के भी नाम से जानते हैं और इसको force on a current carrying conductor in a magnetic field के नाम से भी जानते हैं। ठीक है, पढ़े आप।
Andre Marie Ampere suggested that, Andre Marie Ampere ने सजेस्ट किया कि the magnet also exert an equal and opposite force. Magnet भी फोर्स महसूस करेगा, अपोजिट फोर्स महसूस करेगा on a current carrying conductor, conductor के खिलाफ। ये magnet है और ये कंडक्टर है, तो magnet भी अपोजिट फोर्स महसूस करेगा कंडक्टर के खिलाफ, एक दूसरे के खिलाफ अपोजिट फोर्स लगाएँगे, जो मैंने आपको समझाया था अभी। Second, the displacement in the conductor, conductor में जो डिस्प्लेसमेंट होगा इज द मैक्सिमम। वो मैक्सिमम कब होगा? When the direction of current, जब करंट का direction at right angle, right angle हो, परपेंडिकुलर हो to the direction of magnetic field, magnetic field के परपेंडिकुलर हो। डिस्प्लेसमेंट ऑफ कंडक्टर, कंडक्टर का जो मैक्सिमम डिस्प्लेसमेंट होगा वो कब होगा? When the direction of current, जब करंट का डायरेक्शन राइट एंगल पे हो, परपेंडिकुलर हो, किस पर? The direction of magnetic field, यानी करंट जब magnetic field पे परपेंडिकुलर होता है, जब करंट का डायरेक्शन और magnetic field का डायरेक्शन एक दूसरे पर राइट एंगल बना रहे हो तो मैक्सिमम डिस्प्लेसमेंट होता है इन दोनों का। Third, direction of force, force का डायरेक्शन इज रिवर्सिंग, उल्टा होता है द डायरेक्शन ऑफ करंट के, यानी डायरेक्शन ऑफ करंट और डायरेक्शन ऑफ फोर्स एक दूसरे के अपोजिट होते हैं। Direction of current, direction of force एक दूसरे के अपोजिट होते हैं, रिवर्स होते हैं। ये हमें इस लॉ से पता लगा था। Force on a current carrying conductor, एक कंडक्टर पर क्या फोर्स लगेगा जब वो किसी magnetic field के अंदर होगा। ठीक है, तो ये पेज कंप्लीट होता है। लास्ट बार रिवाइज कर देते हैं कि हमने इस पेज पे क्या सीखा। पहले तो डिफरेंस आपको बताया था, ये पहले हो चुका है, तो मैं इसके बारे में बताता हूं। मैंने आपको बताया कि आपके पास एक magnet है और एक कंडक्टर है, इस कंडक्टर में करंट है, तो magnetic field conductor पे और कंडक्टर magnetic field पे एक दूसरे पे अपोजिट फोर्स लगाते हैं। जब, अ, magnetic field का डायरेक्शन और कंडक्टर के फोर्स का डायरेक्शन एक दूसरे पे परपेंडिकुलर होता है तो मैक्सिमम डिस्प्लेसमेंट होती है, और इलेक्ट्रिक करंट का डायरेक्शन और उसके फोर्स का डायरेक्शन एक दूसरे का रिवर्स होता है। तो ये तीन चीज हमने यहाँ पे जाना, जो आपने फर्स्ट पॉइंट, सेकंड पॉइंट और थर्ड पॉइंट है वो इसी प्रकार से है। ठीक है बच्चों, नाउ आपका नेक्स्ट टॉपिक आता है, पॉइंट नंबर देखते हैं हमारे पास 16 क्या है। ओहो, left hand rule, कि left hand rule के बारे में जाएँगे। पॉइंट नंबर 16 हमारा फ्लेमिंग्स left hand rule. पहले मैं आपको ना अपनी लैंग्वेज में बताता हूं कि फ्लेमिंग्स left hand rule होता क्या है। देखिए ये आपका लेफ्ट हैंड है और आपको ना तीन फिंगर एक दूसरे के परपेंडिकुलर रखना है। इसे बोलते हैं थंब, इसे बोलते हैं फोर फिंगर, इसे बोलते हैं middle finger. The thumb, forefinger and middle finger must be perpendicular to each other. आपका जो थंब है, आपका जो फोर फिंगर है और आपका जो मिडिल फिंगर है, एक दूसरे के परपेंडिकुलर होना चाहिए। ये आपका लेफ्ट हैंड है, लेफ्ट हैंड में थंब, फोर फिंगर और मिडिल फिंगर एक दूसरे पे परपेंडिकुलर अगर है तो, तो फर्स्ट पॉइंट यही लिखना होता है कि लेफ्ट हैंड का thumb, forefinger and middle finger must be perpendicular to each other. एक दूसरे पे परपेंडिकुलर होगा तो क्या होगा? उन्होंने कहा था, फ्लेमिंग left hand rule ये कहता है कि अगर आपके लेफ्ट हैंड का थंब, फोर फिंगर और मिडिल फिंगर एक दूसरे के परपेंडिकुलर है तो जो थंब होगा ना वो फोर्स ऑफ कंडक्टर होगा। जो थंब होगा वो फोर्स ऑफ कंडक्टर होगा। थंब क्या होगा? फोर्स ऑफ कंडक्टर। याद रखिए, थंब क्या होगा? Force of conductor. ये जो आपका मिडिल फिंगर है, ये सॉरी, ये आपका जो फोर फिंगर है, ये आपका magnetic field ऑफ कंडक्टर होगा। ये आपका फोर्स ऑफ कंडक्टर है, ये आपका magnetic field ऑफ कंडक्टर है, और ये आपका जो मिडिल फिंगर ये करंट ऑफ कंडक्टर है, करंट ऑफ कंडक्टर। तो force of conductor, magnetic field of conductor और इलेक्ट्रिक करंट ऑफ कंडक्टर। तो ये लेफ्ट हैंड के अगर थंब, फोर फिंगर और मिडिल फिंगर एक दूसरे के परपेंडिकुलर है तो फ्लेमिंग ने कहा था the thumb will represent the force of conductor, the forefinger will represent magnetic field of the conductor and the middle finger will represent the electric current of the conductor. इसको शॉर्ट में याद करने का तरीका है फादर, मदर और चाइल्ड। चाइल्ड मतलब करंट, चाइल्ड मतलब करंट। तो फादर, मदर और child, father, mother, child. Father मतलब फोर्स ऑफ कंडक्टर, मदर मतलब magnetic field ऑफ कंडक्टर और चाइल्ड मतलब करंट ऑफ कंडक्टर। तो ये फ्लेमिंग के रूल थे जिसको हमने दो पार्ट्स में डिवाइड कर दिया। पहला पार्ट परपेंडिकुलर वाला होगा, stretch the thumb, stretch the thumb, forefinger, ये वाला forefinger and middle finger of your left hand. अपने लेफ्ट हैंड के थंब, फोर फिंगर और मिडिल फिंगर को स्ट्रेच करो सच डैट, इस प्रकार से कि दे आर म्यूचुअली परपेंडिकुलर, वो एक दूसरे पे परपेंडिकुलर हो। Stretch your thumb, forefinger and middle finger and must be perpendicular to each other. पहला पॉइंट ये था, परपेंडिकुलर होना चाहिए। If forefinger point in the direction of magnetic field, अगर आपका फोर फिंगर magnetic field को पॉइंट आउट करता है, middle finger in the direction of current, आपका मिडिल फिंगर जो है वो करंट को इंडिकेट करता है, then the thumb will point on the force, uh, direction of the motion और फोर्स। तो आपका थंब जो होगा वो फोर्स ऑफ कंडक्टर को रिप्रेजेंट करेगा। तो ये था फ्लेमिंग का left hand rule. इसमें दो पॉइंट आपको याद रखना है कि लेफ्ट हैंड का thumb, forefinger, middle finger को अगर एक दूसरे के परपेंडिकुलर रखा तो फोर्स, अ, अ, जो थंब होगा वो फोर्स ऑफ कंडक्टर होगा, जो फोर फिंगर है वो magnetic field ऑफ कंडक्टर होगा और जो मिडिल फिंगर है वो करंट ऑफ कंडक्टर होगा। ठीक है, इसे बोलते हैं फ्लेमिंग का left hand rule और इसका इस्तेमाल हम करते हैं इलेक्ट्रिक मोटर में। सबसे पहले जानते हैं कि इलेक्ट्रिक मोटर होता क्या है, मतलब इलेक्ट्रिक मोटर का डेफिनेशन क्या होता है। अब motor is a device, motor उस डिवाइस को बोलते हैं which convert electrical energy into mechanical energy. इसका मतलब है इलेक्ट्रिक मोटर एक ऐसा डिवाइस है जो इलेक्ट्रिक एनर्जी को मैकेनिकल एनर्जी में कन्वर्ट करता है। आपने भी देखा होगा कि मोटर को स्टार्ट करने के लिए पहले आपको क्या देना पड़ेगा, इलेक्ट्रिक करंट। मोटर कब स्टार्ट होगा? जब आप उसे इलेक्ट्रिक करंट दोगे, और जैसे ही इलेक्ट्रिक करंट दोगे वो घूमने लगता है और घूमने के लिए आता है मैकेनिकल एनर्जी। तो इलेक्ट्रिक मोटर एक ऐसा डिवाइस है जो इलेक्ट्रिक एनर्जी को मैकेनिकल एनर्जी में कन्वर्ट करता है। इस पेज पर हमने क्या जाना, इस पेज हमने फ्लेमिंग का left hand rule जाना, जिसमें मैंने आपको कहा अगर लेफ्ट हैंड का thumb, fore finger, middle finger को एक दूसरे के परपेंडिकुलर रखो तो thumb force of conductor, fore finger magnetic field of conductor, middle finger current of conductor represent करता है। फिर मैंने आपको बताया मोटर के बारे में, ये एक ऐसा डिवाइस है जो इलेक्ट्रिक एनर्जी को मैकेनिकल एनर्जी में कन्वर्ट करता है। नाउ नेक्स्ट पॉइंट आता है कि यूजेस कहाँ होता है इलेक्ट्रिक मोटर का। तो इसके लिए जरूरी नहीं कि आप नोट्स की लैंग्वेज याद करो, कुछ भी याद कर सकते हो जो आप इलेक्ट्रिक चीजें देखते हो जिसका इस्तेमाल आप डेली लाइफ में करते हो। तो मैं कुछ एग्जांपल आपको देता हूँ इलेक्ट्रिक मोटर का इस्तेमाल कहाँ होता है। तो इलेक्ट्रिक फैन में होता है, वॉशिंग मशीन में होता है, रेफ्रिजरेटर में होता है, और जो मिक्सर होता है हमारे घरों में, ग्राइंडर होते हैं, बहुत सारे अदर अप्लायंसेस हैं, आप कोई भी नाम दे सकते हो जहां पे इलेक्ट्रिक मोटर का इस्तेमाल होता है। ठीक है, इसके लिए कोई रटने की जरूरत नहीं है, आप खुद भी याद कर सकते हो। Electric fan, washing machine, refrigerator, mixer, grinder, इन सब में इलेक्ट्रिक मोटर का इस्तेमाल होता है। प्रिंसिपल ऑफ इलेक्ट्रिक मोटर, ये बहुत ज्यादा एग्जाम में आता है कि इलेक्ट्रिक मोटर कौन से प्रिंसिपल पे काम करता है। तो बेसिकली इलेक्ट्रिक मोटर दो प्रिंसिपल पे काम करता है। जो इलेक्ट्रिक मोटर बनाया गया था वो दो प्रिंसिपल के बेस पर बनाया गया था, जिसमें पहला प्रिंसिपल है an electric motor utilise the magnetic effect of current. Electric motor जो है वो magnetic effect of electric current का इस्तेमाल करता है, कि इसमें, इसमें सॉफ्ट आयरन का इस्तेमाल होता है। याद कीजिए solenoid, आपको याद होगा solenoid के बारे में आपने जाना था कि solenoid में हमने क्या किया था, solenoid के अंदर हमने सॉफ्ट आयरन को रखा था। तो ये magnetic effect of electric current का इस्तेमाल करता है। एक तो ये प्रिंसिपल है। दूसरा जो अभी अभी आपने पढ़ा था left hand rule वाला, उसका प्रिंसिपल का भी इस्तेमाल होता है। ये it work on the principle that, ये इस प्रिंसिपल पे काम करता है कि व्हेन अ रेक्टेंगुलर कॉइल, जब एक रेक्टेंगुलर कॉइल को प्लेस किया जाता है किसी magnetic field में एंड करंट इज पास, और जब करंट पास करते हैं थ्रू इट, उसके द्वारा ये वर्क करता है इस प्रिंसिपल पे। जब एक रेक्टेंगुलर कॉइल को प्लेस किया जाता है magnetic field में, magnetic field में जब किसी रेक्टेंगुलर कॉइल को रखेंगे और करंट को पास करेंगे तो उससे क्या होगा, बहुत ज्यादा जो कॉइलिंग होगी, जो फोर्स रिएक्ट करेगा, torque act on the coil, जो टॉर्क होगा वो एक्ट करेगा कॉइल पर, विच रोटेट इट कंटिन्यूअसली, जो कि उसे रोटेट करेगा, लगातार इलेक्ट्रिक मोटर को रोटेट करेगा। तो अगर आप डायग्राम से समझना चाहो तो आई थिंक शायद आपको ज्यादा समझ में आएगा। मैं आपके लिए डायग्राम निकाल देता हूं।
तब ज़्यादा आपको क्लियर होगा कि इलेक्ट्रिक मोटर कौन से प्रिंसिपल पे काम करता है। जी हाँ, ये देखिए इलेक्ट्रिक मोटर ये रहा। जब इलेक्ट्रिक मोटर इस प्रिंसिपल पे काम करते हैं कि एक रेक्टेंगुलर को ना, रेक्टेंगुलर कॉइल को प्लेस किया जाता है magnetic field के अंदर। Magnetic field के अंदर ये देखिए magnetic field है नॉर्थ साउथ, याद है? तो magnetic field के अंदर जब रेक्टेंगुलर कॉइल को प्लेस किया जाता है और करंट इसमें पास की जाती है, तो ये जो रेक्टेंगुलर कॉइल है वो इसको लगातार रोटेट करेगा, इसको लगातार घुमाएगा। तो इलेक्ट्रिक मोटर दो प्रिंसिपल पे काम करता है। एक प्रिंसिपल तो ये है magnetic effect of electric current, दूसरा ये इस इस प्रिंसिपल पे काम करता है कि जब magnetic field के अंदर जब किसी रेक्टेंगुलर कॉइल को प्लेस किया जाता है और इसमें करंट प्रोवाइड की जाती है, तो ये लगातार जो है वो मोटर को या जो आपने डिवाइस यूज किया है उसको लगातार ये रोटेट करने में हेल्प करता है। तो यही यहाँ पर बताने की कोशिश की गई है कि इलेक्ट्रिक मोटर दो प्रिंसिपल पे काम करता है। एक तो ये magnetic effect of electric current का इस्तेमाल करता है, दूसरा it work on the principle that, ये इस प्रिंसिपल पे काम करता है कि व्हेन अ रेक्टेंगुलर कॉइल, जब एक रेक्टेंगुलर कॉइल को प्लेस किया जाता है magnetic field के अंदर, जो मैंने आपको डायग्राम में दिखाया, एंड करंट इज पास, और करंट को पास किया जाता है उसके द्वारा, तो torque act on the coil, जो टॉर्क है या फोर्स है वो एक्ट करता है कॉइल पर, विच रोटेट इट कंटिन्यूसली, जो उसे लगातार घुमाता है। किसी कंस्ट्रक्शन ऑफ मोटर, अब किसी मोटर को बनाने के लिए कम से कम चार चीज आपके पास चाहिए। कंस्ट्रक्शन ऑफ मोटर, किसी भी मोटर को बनाने के लिए कम से कम चार चीज चाहिए, बस आपको इनके फंक्शन याद करने हैं। पहला चाहिए आर आर आर्मेचर कॉइल। सबसे पहले क्या चाहिए? Armature coil. An electric motor consist of an rectangular coil. एक इलेक्ट्रिक मोटर में आपको रेक्टेंगुलर कॉइल चाहिए, जो अभी मैंने आपको दिखाया था रेक्टेंगुलर कॉइल नॉर्थ और साउथ के बीच में एक रेक्टेंगुलर कॉइल चाहिए ABCD of insulated copper wire, जो कि एक कॉपर वायर से बना होना चाहिए उसे, और, और उसके अंदर सॉफ्ट आयरन होना चाहिए। तो ये देखिए, ये जो आर्मेचर है ना, वो ये बताने की कोशिश की है। ये जो रेक्टेंगुलर आप देख रहे हो ना, रेक्टेंगुलर फॉर्म में आपको दिखाई दे रहा होगा, ये जो रेक्टेंगुलर फॉर्म में आपको दिखाई दे रहा है ना, जो कि कॉपर वायर से बनाया जाता है, तो ये जो रेक्टेंगुलर फॉर्म में आपको दिख रहे हो, इसे आर्मेचर का नाम दिया जाता है, इसे आर्मेचर बोलते हैं। तो ये जो रेक्टेंगुलर फॉर्म में है, इसको आर्मेचर का नाम दिया जाता है। तो बहुत ज्यादा पेपर में आता है आर्मेचर, तो बता देना। नाउ अगला है स्प्लिट रिंग। स्प्लिट रिंग क्या होता है? Split ring type commutator. Split ring क्या होता है? It consist of two half of a metallic ring. इसमें क्या होता है, दो आधे आधे, टू हाफ, टू हाफ मतलब आधे आधे, दो आधे आधे मेटेलिक रिंग होते हैं, नेम्ड एज पी और क्यू, जिसका नाम दिया जाता है पी और क्यू। मैं आपको डायग्राम में दिखा देता हूं, शायद आपको तब क्लियर हो। ये देखिए, ये आप देख पा रहे हो, दो आधे आधे, यहाँ पे देखिए, पहला हाफ ये है, दूसरा हाफ ये है, दो आधे आधे, दो हाफ जो होते हैं वो रिंग होते हैं। ये दो हाफ, एक लेफ्ट पे और एक राइट पे, जो आप ब्राउन कलर या ब्लैक कलर का देख रहे हो ना, ये वाला, ये टू हाफ, ये इससे बोलते हैं स्प्लिट रिंग, और यही रोटेट करने में मदद करता है मोटर को। तो यही पॉइंट हमें इसमें पढ़ना है It consist of two half of a metallic ring, इसमें दो हाफ होते हैं मेटेलिक रिंग के, जिसका नाम है पी और Q. The two end of a armature, और जो एंड होता है ना आर्मेचर का, ऊपर वाले का, कॉइल का, ये कनेक्टेड होता है इन दोनों हाफों से। देखिए आर्मेचर कनेक्टेड है इससे, मैं आपको एक एक चीज समझा देता हूँ डायग्राम से। ये देखिए आर्मेचर याद है ना आपको, ये रेक्टेंगुलर, ये देखिए कनेक्ट है, एक तरफ पहले रिंग से कनेक्ट है, एक तरफ दूसरे रिंग से कनेक्ट है। क्लियर हो गया? ये इसे क्या बोलते हैं? आर्मेचर। ये जो रेक्टेंगल फॉर्म में है इसे बोलते हैं आर्मेचर, और आर्मेचर कनेक्ट होता है स्प्लिट रिंग से। आर्मेचर एक, एक आर्मेचर का एक पार्ट एक स्प्लिट रिंग से कनेक्ट है और आर्मेचर का दूसरा पार्ट स्प्लिट रिंग के दूसरे पार्ट से कनेक्ट है। तो दोनों तरफ आर्मेचर जो है वो कनेक्ट होता है स्प्लिट रिंग से। Now the function of the commutator, अब इसका फंक्शन क्या होता है? Is that reverse the direction of current. ये करंट के डायरेक्शन को रिवर्स करता है आर्मेचर कॉइल के अंदर, ये करंट के डायरेक्शन को रिवर्स करता है। तो मेन फंक्शन याद कीजिए, ये नहीं भी याद हो तो चल जाएगा, मेन फंक्शन याद कीजिए। ये जो डायरेक्शन होता है ना करंट का, उसको बदलता है। Main the, the function of commutator, इसका स्प्लिट रिंग का मेन काम क्या होता है? ये रिवर्स करता है डायरेक्शन ऑफ करंट, करंट के डायरेक्शन को बार बार, करंट डायरेक्शन का जो करंट का डायरेक्शन होता है ना, बार बार north south north south north south direction को बार बार चेंज करता है आर्मेचर कॉइल के अंदर। उसके बाद आता है आपका नेक्स्ट इसी में ब्रशेस। ये ब्रशेस क्या होता है? कार्बन ब्रश बोलते हैं, पूरा नाम है कार्बन ब्रश। तो ब्रशेस क्या होता है? टू कार्बन ब्रश होता है, एक्स और वाई, एक का नाम एक्स होता है और एक का नाम वाई होता है। अगेंस्ट द कम्यूटेटर, ये कम्यूटेटर, कम्यूटेटर याद है ना, स्प्लिट रिंग, उससे जुड़ा होता है। These brushes act as contact between commutator and terminal battery. ये जो आप पढ़ रहे हो कार्बन ब्रशेस, ये कनेक्ट होता है, ये कनेक्ट करता है, किसको कनेक्ट करता है? ये कम्यूटेटर यानी स्प्लिट रिंग को और बैटरी को कनेक्ट करता है। स्प्लिट रिंग और बैटरी को कनेक्ट करता है कार्बन ब्रशेस। तो अगर आपसे फंक्शन पूछा जाता है कार्बन ब्रश का, तो ये कॉन्टैक्ट करता है या रिलेशन बनाता है स्प्लिट रिंग का, कम्यूटेटर का और टर्मिनल बैटरी। टर्मिनल बैटरी और ब्रशेस को, सॉरी, टर्मिनल बैटरी और कम्यूटेटर, जो कम्यूटेटर था स्प्लिट रिंग और जो बैटरी है उसको जोड़ता है। कहने का मतलब ये देखिए, यहां से आपको डायग्राम से आपको क्लियर होगा। ये देखिए, ये था स्प्लिट रिंग, ये स्प्लिट रिंग है ना, तो ये यहां से जुड़ा हुआ है कार्बन ब्रश से, इसको तार को जोड़ते हैं। ये स्प्लिट रिंग है ना, स्प्लिट रिंग से जोड़ते हैं। ये यहाँ पे होता है कार्बन ब्रश, यहाँ पे दोनों तरफ कार्बन ब्रश होते हैं जिससे बैटरी को कनेक्ट किया जाता है, इधर बैटरी को कनेक्ट किया जाता है। क्लियर हो गया? ये होता है कार्बन ब्रश बच्चों। एक बार दोबारा रिपीट करते हैं। पहला क्या पढ़ा था, ये क्या था रेक्टेंगुलर, ये था आर्मेचर। देखिए आर्मेचर, ठीक है, याद रहेगा। ये जो रेक्टेंगुलर कॉइल होता है दिस इज कॉल्ड आर्मेचर, जो कि दोनों पोल के बीच में होता है। क्लियर हो गया? आर्मेचर का एक हिस्सा स्प्लिट रिंग से, आर्मेचर का दूसरा हिस्सा स्प्लिट रिंग से कनेक्ट होता है।
<coughs> सॉरी बच्चों, अब स्प्लिट रिंग के बाद आता है कार्बन ब्रशेज। कार्बन ब्रशेज क्या होता है, यहाँ पर होता है जो कि बैटरी को स्प्लिट रिंग से जोड़ता है। बैटरी को, ये बैटरी है, ये बैटरी है, बैटरी को स्प्लिट रिंग से जोड़ता है कार्बन ब्रशेस, ठीक है। और बैटरी क्या करता है, तो बैटरी इलेक्ट्रिक करंट प्रोवाइड करता है। ये तो आप सबको पता ही होगा। बैटरी का काम क्या है, इलेक्ट्रिक करंट प्रोवाइड करना। Battery it is connected across the carbon brush, ये कार्बन ब्रश से जुड़ा होता है, अभी डायग्राम दिखाया था, ये कनेक्टेड होता है कार्बन ब्रश से और इट सप्लाईज करंट। इसका काम क्या है, करंट देना to the armature coil, armature coil को करंट देना, ठीक है। तो इस पेज पे बच्चों हमने जो जो पढ़ा है, मैं एक बार जल्दी से आपको रिपीट कर देता हूं कि हमने इस पेज पर, एक मिनट आ जाओ भाई, हाँ जी, हमने इस पेज पर क्या क्या जाना। सबसे पहले मैंने आपको बच्चों बताया था इलेक्ट्रिक मोटर का इस्तेमाल कहाँ होता है, तो इलेक्ट्रिक फैन में, वॉशिंग मशीन में, रेफ्रिजरेटर में, मिक्सर में, ग्राइंडर में। Principle of electric motor, electric motor दो प्रिंसिपल पे काम करता है, एक तो magnetic effect of electric current, दूसरा it work on the principle that, ये इस प्रिंसिपल पर काम करता है व्हेन अ रेक्टेंगुलर कॉइल, जब रेक्टेंगुलर कॉइल को प्लेस किया जाता है magnetic field के बीच में, करंट को पास किया जाता है उसके अंदर, तो ये एक्ट करता है और कॉइल को, कॉइल की मदद से रोटेट होता है कंटिन्यूअसली, ये रोटेट, रोटेशन में हेल्प करता है। मोटर के कंस्ट्रक्शन में चार मेन पार्ट्स हैं, वैसे तो बहुत सारे पार्ट्स हैं बट टेंथ लेवल पे चार ही पार्ट्स हैं। एक है आर्मेचर, तो आर्मेचर कॉइल मैंने आपको बताया ये रेक्टेंगल पार्ट होता है, ये जो है रेक्टेंगुलर पार्ट, इसे आर्मेचर बोलते हैं। आर्मेचर का एक हिस्सा एक तरफ, एक हिस्सा एक तरफ स्प्लिट रिंग से कनेक्ट होता है। ये रहा आपका स्प्लिट रिंग जो दोनों तरफ होता है, टू हाफ्स होते हैं ये, टू हाफ जो कि मेटेलिक रिंग होते हैं, ये मेटल से बने होते हैं, और दो हाफ होते हैं जिसको पी और क्यू बोलते हैं। इसके दोनों एंड जो होते हैं वो आर्मेचर से कनेक्ट होते हैं, अभी मैंने आपको दिखा भी दिया डायग्राम। और दोनों जब, अ, स्प्लिट रिंग से कनेक्ट होगा तो इसका मेन काम क्या है, कम्यूटेटर के, अ, डायरेक्शन ऑफ करंट को बार बार रिवर्स करना। जो, अ, डायरेक्शन होगा ना करंट का, उसको बार बार रिवर्स करता है। ये जो दोनों स्प्लिट रिंग है दोनों तरफ आधे आधे, अगर आप अपने एनसीईआरटी बुक में देखोगे तो दोनों हाफ ना, लेफ्ट और राइट साइड, ये बार बार डायरेक्शन को चेंज करता है, नॉर्थ साउथ डायरेक्शन को चेंज करता है, जो कि रोटेशन में हेल्प होती है। उसके बाद मैंने आपको कार्बन ब्रशेस बताए, तो ये दो कार्बन ब्रश होते हैं एक्स और वाई, जो कि दो चीजों को कनेक्ट करता है, स्प्लिट रिंग को टर्मिनल बैटरी से जोड़ता है। बैटरी क्या करता है, तो ये कनेक्ट होता है कार्बन ब्रश से और ये इलेक्ट्रिक करंट सप्लाई करता है, ठीक है। नाउ कमर्शियल मोटर, जो हमारे घरों में मोटर यूज होते हैं ना, उसको बोलते हैं कमर्शियल मोटर। जो पानी भरने के लिए आप लोग मोटर यूज करते हो ना, या इलेक्ट्रिक फैन वगैरह में, वो कमर्शियल मोटर होते हैं। उसको थोड़ा अलग प्रकार से बनाया जाता है क्योंकि उसमें ज्यादा पावर की जरूरत पड़ती है। तो कमर्शियल मोटर के बारे में अगर कुछ पूछा जाए तो आपको ये सब याद करना है।
And electro and electromagnet in place of permanent magnet. जो कमर्शियल मोटर होते हैं उसमें इलेक्ट्रोमैग्नेट का इस्तेमाल होता है परमानेंट magnet की जगह। एक कमर्शियल मोटर के अंदर हम लोग इलेक्ट्रोमैग्नेट का इस्तेमाल करते हैं, ये बात मैंने आपको पहले ही बता दिया, इलेक्ट्रोमैग्नेट का इस्तेमाल होता है। दूसरा, इसमें लार्ज नंबर ऑफ टर्न्स होते हैं, यानी बहुत ज्यादा कॉइलिंग की जाती है। लार्ज नंबर ऑफ टर्न्स होते हैं, यानी इसमें बहुत ज्यादा कॉइलिंग की जाती है of the conducting wires in the coil. Coil के अंदर जो कंडक्टिंग वायर है उनका बहुत ज्यादा टर्न होता है, बहुत ज्यादा कॉइलिंग की जाती है। सॉफ्ट आयरन का इस्तेमाल किया जाता है, इतना याद कर लेना बहुत है, इससे ज्यादा काट देना, जबरदस्ती याद मत करो। सॉफ्ट आयरन कोर का इस्तेमाल किया जाता है, उस कॉइलिंग के अंदर सॉफ्ट आयरन का इस्तेमाल किया जाता है। This enhances the power of motor, इससे मोटर की जो पावर होती है बहुत ज्यादा बढ़ जाती है। तो कमर्शियल मोटर के बारे में हमने क्या क्या जाना, कमर्शियल मोटर के बारे में हमने जाना कि इसमें इलेक्ट्रोमैग्नेट का इस्तेमाल होता है, इसमें लार्ज नंबर ऑफ टर्न्स होते हैं, बहुत ज्यादा कॉइलिंग की जाती है, इसमें सॉफ्ट आयरन का इस्तेमाल किया जाता है, इससे जो इलेक्ट्रिक मोटर की पावर है, कमर्शियल मोटर की पावर है, बहुत ज्यादा बढ़ाई जा सकती है। नाउ नेक्स्ट टॉपिक है magnetic field in human body. हमारी बॉडी, ह्यूमन बॉडी में भी magnetic field बनता है, तो कहाँ बनता है? तो दो ऐसे पार्ट्स है हमारी बॉडी में जो magnetic field को बनाते हैं, एक हार्ट और एक brain. Heart and brain in the human body, heart and brain जो ह्यूमन बॉडी में हैव सिग्निफिकेंट magnetic field, ये magnetic field इसमें पाया जाता है बहुत ज्यादा। तो ह्यूमन बॉडी में magnetic field दो जगह पाया जाता है, हार्ट और ब्रेन में। आपने सुना होगा एमआरआई, बहुत लोगों का एमआरआई कराया जाता है जब कोई बीमारी का पता ना चले तो लास्ट ऑप्शन होता है एमआरआई, जिसमें व्यक्ति के बॉडी को किसी मशीन के अंदर डाल देते हैं, वो मशीन जो होता है वो magnetic field होता है। तो एमआरआई की फुल फॉर्म होती है magnetic resonance imaging, magnetic resonance imaging, ये एमआरआई की फुल फॉर्म होती है। इसमें होता क्या है कि इमेज तैयार होता है इंटरनल ऑर्गन्स ऑफ बॉडी, हमारी बॉडी के अंदर के ऑर्गन का इमेज तैयार होता है, कैन बी ऑब्टेन, उसे प्राप्त किया जा सकता है using magnetic field, magnetic field का इस्तेमाल करके ऑफ द ऑर्गन, ऑर्गन के magnetic field का इस्तेमाल करके, हमारी बॉडी के ऑर्गन का magnetic field इस्तेमाल करके हमारे बॉडी के अंदर के जो ऑर्गन है उसका इमेज बनता है, जिससे हम बीमारी का पता लगाया जा सके। तो ये दो छोटे टॉपिक आपके एनसीईआरटी बुक में ना छोटे से बॉक्स में दिया हुआ, तो मुझे लगा आपको बता देना चाहिए, ठीक है। इस पेज पे हमने क्या क्या जाना, इस पेज पे हमने जाना कि कमर्शियल, अ, जो मोटर होते हैं वो कैसे बनते हैं। इसमें इलेक्ट्रोमैग्नेट का इस्तेमाल होता है, लार्ज नंबर ऑफ टर्न्स होते हैं, सॉफ्ट आयरन का इस्तेमाल होता है, इससे इलेक्ट्रिक मोटर की बहुत ज्यादा पावर है वो इंक्रीज हो जाती है। उसके बाद मैंने आपको बताया इस, अ, पेज के अंदर कि ह्यूमन बॉडी में दो ऐसे पार्ट्स हैं जहां पर इलेक्ट्रिक करंट या magnetic field पाई जाती है, वो है हार्ट और ब्रेन। एमआरआई क्या होती है? तो मैग्नेटिक रिजोनेंस इमेजिंग होती है। इसमें इमेज तैयार होता है हमारे इंटरनल ऑर्गन, बॉडी के इंटरनल ऑर्गन का इमेज ऑब्टेन किया जाता है magnetic field का इस्तेमाल करते हुए, ठीक है।
नाउ नेक्स्ट टॉपिक है गैल्वेनोमीटर। गैल्वेनोमीटर क्या होता है? तो गैल्वेनोमीटर एक ऐसा डिवाइस होता है बच्चों जो दो काम करता है। गैल्वेनोमीटर दो काम करता है, एक तो इलेक्ट्रिक करंट की प्रेजेंस को नापता है कि इलेक्ट्रिक करंट है या नहीं है, दूसरा डायरेक्शन ऑफ इलेक्ट्रिक करंट कि वो अगर है तो कौन से डायरेक्शन में। फिर से बोल रहा हूं, आप चाहो जितना मर्जी रट्टा मार लो, लेकिन समझ लोगे ना तो आप किसी भी क्वेश्चन का आंसर दे सकते हो। गैल्वेनोमीटर के एक्चुअल में दो काम होते हैं, एक इलेक्ट्रिक करंट के प्रेजेंस को नापना कि इलेक्ट्रिक करंट है या नहीं है, दूसरा अगर इलेक्ट्रिक करंट है तो उसका डायरेक्शन क्या है, डायरेक्शन ऑफ इलेक्ट्रिक करंट। ये गैल्वेनोमीटर का काम होता है, इसके दो फंक्शन होते हैं। इंस्ट्रूमेंट कैन बी डिटेक्ट, इसका इस्तेमाल किया जाता है, इस इंस्ट्रूमेंट का इस्तेमाल किया जाता है टू डिटेक्ट, क्या करने के लिए, द प्रेजेंस ऑफ करंट, एक तो करंट जानने के लिए इन अ सर्किट कि सर्किट में करंट है या नहीं है। It also detect the direction of current, और अगर करंट है तो उसका डायरेक्शन क्या है, तो डायरेक्शन ऑफ करंट नापने के लिए भी गैल्वेनोमीटर का हम लोग इस्तेमाल करते हैं। नाउ नेक्स्ट टॉपिक है इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन। अब तक जो आपने पढ़ा था उसका रिवर्स है, ये उल्टा है। इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन, एक महान साइंटिस्ट हुए थे जिनका नाम था माइकल फेराडे, नाम याद रखिए माइकल फेराडे। उन्होंने कहा था कि अगर मैं magnetic field को बहुत तेजी से घुमाऊं, ध्यान से सुनिए, मैं एक कॉपी भी लेता हूं। उन्होंने कहा था, माइकल फेराडे ने कहा था, अगर magnetic field को बहुत तेजी से घुमाया जाए, अगर magnetic field को बहुत तेजी से घुमाया जाए तो कंडक्टर में कुछ सेकंड के लिए करंट लाया जा सकता है। दोबारा सुन लीजिए, अगर हम लोग magnetic field को बहुत तेजी से घुमाएंगे, अगर magnetic field को बहुत तेजी से घुमाएंगे तो कंडक्टर में करंट लाया जा सकता है। और इसका बहुत ज्यादा आज, आजकल इस्तेमाल हो जाता है बाइक में, कार में, सभी गाड़ियों में, इलेक्ट्रिक जनरेटर में, हर जगह इसका इस्तेमाल होता है। Magnetic field को घुमाकर आप कंडक्टर में करंट ला सकते हो। ये है magnetic field, ये है magnetic field, ये है कंडक्टर। तो magnetic field को घुमाकर या magnetic field में मोशन लाकर आप कंडक्टर में करंट ला सकते हो। इसी को बोलते हैं इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन, जिसकी खोज की थी माइकल फेराडे नाम के एक साइंटिस्ट ने। तो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन हम लोग जानते हैं। इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन को induced current भी बोला जाता है। तो अगर एग्जाम में induced current आ जाए तो घबराना मत, एक ही बात है, induced current, ठीक है। इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन ये होता क्या है? When a conductor is placed in a changing magnetic field, अगर आप magnetic field के अंदर किसी कंडक्टर को रख दोगे, सम करंट इज इंड्यूस, तो कुछ करंट इंड्यूस किया जा सकता है इन इट, उस कंडक्टर के अंदर। अगर आप magnetic field के अंदर कंडक्टर को रख दोगे तो कुछ करंट इस कंडक्टर में लाया जा सकता है। सच करंट इज कॉल्ड इंड्यूस, इस टाइप के करंट को induced current कहते हैं। And the phenomenon is called electromagnetic induction, और इस पूरे फिनोमिना को इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन के नाम से जाना जाता है, जिसकी खोज की थी माइकल फेराडे ने। मैं फिर से बोल देता हूं, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन या induced current दोनों का मतलब एक है। इसकी खोज की थी माइकल फेराडे ने और ये बहुत बड़ा रिसर्च था जिसमें बताया गया कि अगर हम magnetic field को चेंज करते जाएंगे तो कंडक्टर में करंट लाया जा सकता है। इसी को इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन का नाम दिया गया। इन्होंने इस चीज को दो एक्टिविटी से समझाया था। Activity number one, activity number one में क्या किया गया कि आपको ना एक solenoid लेना है, ये solenoid आपके याद होगा, और इसके अंदर आपको गैल्वेनोमीटर से इसको कनेक्ट कर देना है। ये solenoid आपका तैयार है, इसका एक हिस्सा गैल्वेनोमीटर, एक हिस्सा गैल्वेनोमीटर से कनेक्ट कर दो, ठीक है। गैल्वेनोमीटर क्या करेगा, गैल्वेनोमीटर आपको बताएगा कि करंट है या नहीं है, और है तो कौन से डायरेक्शन में है। तो एक्टिविटी इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन की एक्टिविटी आपके बुक में भी दिया हुआ है, बहुत ज्यादा एग्जाम में आता है। एक्टिविटी नंबर वन, इसमें उन्होंने दिखाया ये आपका जो है magnet है, तो जब magnet को अंदर लाया जाएगा, ध्यान से सुनिए, जब magnet को अंदर लाया जाएगा, तेजी से अंदर लाया जाएगा, यानी magnetic field को चेंज किया जाएगा। जब magnet को बहुत तेजी से अंदर लाया जाएगा यानी magnetic field को चेंज किया जाएगा तो ये करंट को दिखाएगा। जब magnet को बाहर निकाला जाएगा, जब इस magnet को बाहर निकाला जाएगा तेजी से, तब भी इसमें करंट दिखाएगा। लेकिन अगर इस magnet को स्टैटिक छोड़ दिया जाए, ना अंदर डाला जाए ना बाहर डाला जाए, कहीं भी छोड़ दिया जाए, स्टैटिक छोड़ दिया जाए, तो इसके अंदर कोई करंट शो नहीं करेगा। तो माइकल फैराडे ने शो करा कि जब magnetic field को मैं चेंज कर रहा हूं, यानी magnetic field को अंदर ले जा रहा हूं या magnetic field को बाहर ले जा रहा हूं, यानी magnetic field को अगर मैं चेंज कर रहा हूं तो उसमें करंट आ रहा है। तो यही तो था induced current. क्या था induced current? उन्होंने क्या बोला था कि अगर मैं magnetic field को चेंज करूं, अगर मैं magnetic field को चेंज करूं, ये हमारा magnetic field है, अगर मैं magnetic field को चेंज करूं तो कंडक्टर में करंट ला सकता हूं। अगर मैं magnetic field को चेंज करूं तो मैं कंडक्टर में करंट ला सकता हूं। That is called induced current, क्योंकि हमने इसको करंट दिया है, इसमें करंट था नहीं, हमने इसको करंट दिया है, इसलिए इसके induced current कहते हैं। तो अगर magnetic field को चेंज करेंगे तो कंडक्टर में करंट आएगा, that is called induced current. ये बात माइकल फैराडे ने हमें समझाया और उन्होंने इसके लिए एक्टिविटी भी समझाई कि मान लीजिए आपके पास ये solenoid है, ये आपका magnet है, जब magnet को अंदर आप ले जाओगे ना इसके अंदर, तो इसमें करंट शो करेगा। जब magnet को बाहर निकालोगे तो भी आपको करंट शो करेगा। यानी जब आपने magnetic field को अंदर ले गए या magnetic field को बाहर ले गए तो इसमें करंट आया, तो magnetic field चेंज होने पर करंट आ रहा है। लेकिन जब magnet को आपने एक जगह छोड़ दिया, चाहे अंदर छोड़ दो, बाहर छोड़ दो, यहीं कहीं भी छोड़ दो, तो स्टैटिक छोड़ोगे तो उसमें कोई करंट नहीं दिखाएगा। तो तीन चीज याद रखिए, magnet को अंदर ले जाएंगे तो भी करंट दिखाएगा, magnet को बाहर निकालेंगे तो भी करंट दिखाएगा, लेकिन अगर magnet को स्टैटिक छोड़ दिया, एक जगह छोड़ दिया, तो उसमें करंट नहीं शो करेगा। तो ये एक्टिविटी शो करता है, ये एक्टिविटी हमें बताता है कि magnetic field चेंज होने से करंट लाया जा सकता है, magnetic field चेंज होने से करंट लाया जा सकता है। देखिए पहला पॉइंट क्या है, Magnet move into the coil, जब magnet को कॉइल के अंदर लाया गया, momentary deflection in indicating presence of current, momentary deflection होगा गैल्वेनोमीटर में, मोमेंट्री डिफ्लेक्शन इन गैल्वेनोमीटर, जी मतलब गैल्वेनोमीटर, यहाँ जी है, ये जी है गैल्वेनोमीटर, तो मोमेंट्री डिफ्लेक्शन होगा गैल्वेनोमीटर में, इंडिकेटिंग प्रेजेंस ऑफ करंट, ये बताता है कि करंट आ रहा है। Magnet kept stationary inside the coil, अगर इस magnet को अंदर छोड़ दो स्टैटिक फॉर्म में तो नो डिफ्लेक्शन, तो कोई डिफ्लेक्शन नहीं होगा, कोई करंट नहीं आएगा। लेकिन जैसे ही आप इसे बाहर निकालोगे, magnet is withdrawn, जैसे ही आप magnet को बाहर निकालोगे मोमेंट्री डिफ्लेक्शन इन जी, तो फिर से मोमेंट्री डिफ्लेक्शन होगा गैल्वेनोमीटर में, but in opposite direction, opposite direction में, और फर्स्ट केस, पहले केस के अपोजिट डायरेक्शन में, यानी डायरेक्शन उल्टा दिखाएगा। याद है ना गैल्वेनोमीटर क्या करता है, करंट भी बताता है और डायरेक्शन भी बताता है। तो जब अंदर ले जाओगे तब भी करंट दिखाएगा, जब बाहर निकालोगे, जब आप इसे बाहर निकालोगे तब भी करंट दिखाएगा, बट डायरेक्शन अलग-अलग होगा। लेकिन अगर आपने उसे स्टेशनरी पोजीशन में छोड़ दिया तो करंट नहीं दिखाएगा। तो ये एक्टिविटी बताने के लिए काफी है कि अगर magnetic field को चेंज करते हैं तो इसमें करंट लाया जा सकता है। क्लियर हो गया? चलिए इस पेज पर हमने क्या जाना, ये पेज खत्म होता है हमारा। इस पेज पर हमने जाना इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन, induced current के बारे में, एक महान साइंटिस्ट माइकल फैराडे के बारे में। उन्होंने ये कहा था कि अगर आप कंडक्टर को प्लेस कर दोगे किसी चेंजिंग magnetic field के अंदर तो कुछ करंट लाया जा सकता है उस कंडक्टर में। इस टाइप के करंट को induced current बोलते हैं और इस पूरे प्रोसेस को इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन कहते हैं। इसके लिए उन्होंने एक्टिविटी दिखाया था, magnet को अंदर ले जाओ करंट आएगा, magnet को बाहर निकालो करंट आएगा, magnet को एक जगह छोड़ दो करंट नहीं आएगा। तो magnetic field चेंज होने से करंट लाई जा सकती है। एक और एक्टिविटी है, एक और एक्टिविटी है, आइए दूसरी एक्टिविटी में क्या किया, दो कॉइल लिया गया, कॉइल वन कॉइल टू। यहाँ पे दो कॉइल है, पहले कॉइल को हमें बैटरी से कनेक्ट करना है, दूसरे कॉइल को हमें गैल्वेनोमीटर से कनेक्ट करना है। ध्यान से सुनना, पहले कॉइल को हमें बैटरी से कनेक्ट करना है, दूसरे कॉइल को गैल्वेनोमीटर से कनेक्ट करना है। अब इसमें तो करंट होगा क्योंकि बैटरी है, इसमें तो करंट होगा ना क्योंकि ये बैटरी से कनेक्ट है, बट इसमें करंट नहीं होना चाहिए, नहीं होना चाहिए ना क्योंकि ये गैल्वेनोमीटर से कनेक्ट है, बैटरी तो है नहीं। लेकिन जब आप इसको स्विच ऑन करोगे, अगर इसका स्विच ऑन करोगे तो इसमें हल्का सा करंट दिखाएगा। क्यों? क्योंकि जब स्विच ऑन करते हैं ना तो magnetic field चेंज होती है। जब आप इसे स्विच ऑफ करोगे तो भी इसमें करंट दिखाएगा। क्यों? क्योंकि स्विच ऑफ होते हुए भी magnetic field चेंज होती है। तो स्विच ऑन करो तो भी इसमें magnetic field दिखाएगा, स्विच ऑफ करो तो भी इसमें magnetic field दिखाएगा। लेकिन अगर आप ऑन छोड़ दो तो magnetic field नहीं, चेंज नहीं हो रहा, यानी इसमें करंट नहीं दिखाएगा। या स्विच ऑफ छोड़ दो तब तो मतलब ही नहीं बनता magnetic field का। क्लियर हुआ मैं क्या कह रहा हूं? दोबारा सुनिए।
जब आप इसको ऑन करोगे, हल्का जैसे ही आप स्विच को ऑन करोगे ना इसका, तो इसके अंदर magnetic field मतलब इसमें करंट दिखाएगा, क्योंकि जब हम स्विच ऑन करते हैं ना तो magnetic field चेंज होता है, तो magnetic field चेंज हुआ तो इसमें करंट दिखाएगा। जब आप इसे ऑफ कर दोगे, बंद कर दोगे, जैसे ही ऑफ करोगे ना, जैसे ही ऑफ करोगे इसमें डिफ्लेक्शन होगा, क्योंकि magnetic field चेंज हुआ तो इसमें डिफ्लेक्शन हुआ। लेकिन आप स्विच ऑन छोड़ दो या स्विच ऑफ छोड़ दो, स्टैटिक छोड़ दो, तो इसमें कोई करंट दिखाएगा नहीं, क्योंकि उसमें magnetic field चेंज नहीं हो रहा। तो यही यहाँ पे बताने की कोशिश की गई है। जब आप स्विच ऑन करोगे तो मोमेंट्री डिफ्लेक्शन होगा गैल्वेनोमीटर में। अगर आप करंट को छोड़ दोगे चलता हुआ तो नो डिफ्लेक्शन, कोई डिफ्लेक्शन नहीं होगा, क्योंकि magnetic field चेंज नहीं हुआ। अगर आप स्विच ऑफ करोगे तब भी मोमेंट्री डिफ्लेक्शन दिखाएगा गैल्वेनोमीटर में, but in opposite direction of the first, लेकिन पहले के अपोजिट डायरेक्शन होगा, उल्टा डायरेक्शन दिखाएगा। क्लियर हो गया मैं क्या कह रहा हूँ? स्विच ऑन करोगे तब डिफ्लेक्शन होगा, स्विच ऑफ करोगे तो भी डिफ्लेक्शन होगा, यानी करंट दिखाएगा, लेकिन स्टैटिक छोड़ दोगे, स्विच ऑन करके छोड़ दोगे तो उसमें कोई डिफ्लेक्शन नहीं होगा। इस एक्टिविटी से तो पता लगा ना, इस एक्टिविटी से क्या पता लग रहा है कि magnetic field चेंज होने से करंट लाया जा सकता है, magnetic field बदलने से करंट लाया जा सकता है, इसी को induced current नाम दिया गया। उसी के बाद फ्लेमिंग ने एक और रूल दिया जिसको बोलते हैं फ्लेमिंग right hand rule. अभी आपने left hand rule पढ़ा था ना, ये वाला, ये left hand rule था ना, अब आपको ये चीज right hand rule पढ़ना है। ये right hand rule है, सेम चीज है, फर्स्ट पॉइंट सेम रहेगा। ये क्या है थंब, ये क्या है फोर फिंगर, ये क्या है मिडिल फिंगर, एक दूसरे के परपेंडिकुलर होना चाहिए। अगर हमारा थंब, फोर फिंगर और मिडिल फिंगर एक दूसरे के परपेंडिकुलर है तो अब क्या होगा, तो अब आपको बताना है थंब जो है ना वो दिखाएगा movement of conductor, movement of conductor. जो आपका फोर फिंगर है ये आपको दिखाएगा magnetic field of conductor, magnetic field of conductor. और जो आपका मिडिल फिंगर है वो दिखाएगा induced current. अब ये करंट नहीं है, अब ये induced current है, ध्यान दीजिए। वहां पे करंट था, यहां देखिए मैंने करंट बताया था, current, but this is induce current. अब ये induced current है। अगर हम अपने राइट हैंड के थंब, फोर फिंगर और मिडिल फिंगर को एक दूसरे के परपेंडिकुलर रखते हैं, पहला पॉइंट याद हो गया। फर्स्ट पॉइंट ये बताना है कि थंब, फोर फिंगर और मिडिल फिंगर को एक दूसरे के परपेंडिकुलर रखते हैं तो thumb will represent motion of conductor, uh, fore finger will represent magnetic field of the conductor and the middle finger will represent the induced current of the conductor. ठीक है, दो पॉइंट है। पहला पॉइंट आपको बताना है परपेंडिकुलर वाला, और दूसरा पॉइंट मोशन ऑफ कंडक्टर या movement of conductor, magnetic field of conductor और induced current of the conductor. देखिए यही पर यहाँ पर सेम आपको बताऊंगा। होल्ड द थंब, यानी थंब यानी ये वाला part, the fore finger, fore finger मतलब ये, ये वाला part, and the middle finger on the right hand at right angle of each other. बिल्कुल यही पहला पॉइंट है।
कि आप अपने राइट हैंड के थंब, फोर फिंगर और मिडिल फिंगर को एक दूसरे के परपेंडिकुलर रखो तो क्या होगा? If the fore finger is direction of the magnetic field, अगर आपका फोर फिंगर जो है वो magnetic field को रिप्रेजेंट कर रहा है, and the thumb point in the direction of motion of conductor, और आपका थंब जो है वो मोशन ऑफ कंडक्टर दिखा रहा है। ये क्या दिखा रहा है? मोशन ऑफ कंडक्टर। ये क्या दिखा रहा है? Magnetic field of conductor. Then the direction of induced current, तो induced current कौन रिप्रेजेंट करेगा? तो induced current रिप्रेजेंट करेगा हमारा middle finger, indicated by middle finger. Clear हो गया? ये दो पॉइंट मैंने आपको पहले ही बताया था। तो इस पेज पे हमने क्या जाना, जल्दी से मैं आपको रिवाइज करा देता हूँ। इस पेज पे हमने जाना एक्टिविटी नंबर टू। एक्टिविटी टू नंबर में हमने जाना कि जब स्विच ऑन करेंगे तो उसमें करंट होगा, स्विच ऑफ करेंगे तो भी इसमें करंट रिप्रेजेंट करेगा, लेकिन अगर करंट को स्टेडी छोड़ देंगे, ऑन करके छोड़ देंगे तो उसमें कोई करंट शो नहीं करेगा, क्योंकि इसमें magnetic field चेंज नहीं हो रहा, बाकी समय magnetic field चेंज हो रहा है। राइट हैंड थंब रूल ये कहता है कि अगर आप राइट हैंड के थंब, फोर फिंगर और मिडिल फिंगर को एक दूसरे के परपेंडिकुलर रखते हो तो थंब जो होगा वो मोशन ऑफ कंडक्टर होगा, फोर फिंगर जो होगा वो magnetic field ऑफ कंडक्टर होगा, मिडिल फिंगर जो होगा वो induced current of the conductor होगा। ठीक है, तो ये डायग्राम आप चाहो तो बना लेना और अच्छे से समझने के लिए। इसी के बाद बच्चों इलेक्ट्रिक जनरेटर का आविष्कार हुआ। तो इलेक्ट्रिक जनरेटर क्या होता है, पहले इसकी डेफिनेशन जान लेते हैं कि इलेक्ट्रिक जनरेटर बोलते किसको हैं। What is electric generator? तो इलेक्ट्रिक जनरेटर भी ना एक तरह से एक डिवाइस होता है जो कन्वर्ट करता है mechanical energy into electric energy. ये एक ऐसा डिवाइस है, electric generator is a device, electric generator एक ऐसा डिवाइस है which convert mechanical energy to into electric energy, जो मैकेनिकल एनर्जी को इलेक्ट्रिक एनर्जी में, देखिए इलेक्ट्रिक जनरेटर और इलेक्ट्रिक मोटर एक दूसरे के उल्टे होते हैं। इलेक्ट्रिक मोटर में क्या था, इलेक्ट्रिक मोटर मैंने आपको बताया था, इलेक्ट्रिक मोटर में क्या बताया था, इलेक्ट्रिक मोटर में मैंने आपको समझाया था कि वहां पर इलेक्ट्रिक एनर्जी मैकेनिकल एनर्जी में कन्वर्ट होता है, ये था मोटर। लेकिन जनरेटर में क्या होता है, मैकेनिकल एनर्जी इलेक्ट्रिक एनर्जी में कन्वर्ट होता है, तो उल्टे हैं एक दूसरे के। ठीक है, now principle of electric generator, कि इलेक्ट्रिक जनरेटर कौन से प्रिंसिपल पे काम करता है, what is the principle of electric generator. तो इलेक्ट्रिक जनरेटर बेसिकली दो प्रिंसिपल पे काम करता है। In an electric generator, electric generator के अंदर mechanical energy is used to rotate a conductor. Mechanical energy का इस्तेमाल किया जाता है कंडक्टर को रोटेट करने करने के लिए in a magnetic field, magnetic field के अंदर टू प्रोड्यूस इलेक्ट्रिसिटी, ताकि इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस किया जा सके। Generator work on the principle of electromagnetic induction. Electric generator कौन से प्रिंसिपल पर काम करता है? तो ये इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन पे काम करता है, जो कि माइकल फैराडे ने दिया था induced current का, जो आपको रूल बताया था ना, induced current. याद कीजिए कि अगर magnetic field को चेंज करोगे, magnetic field को चेंज करोगे, magnetic field को चेंज करोगे तो कंडक्टर में कुछ सेकंड के लिए करंट लाया जा सकता है। तो ये दो प्रिंसिपल पे काम करता है। पहला क्या था, कि ये इलेक्ट्रिक जनरेटर, अ, क्या करता है, मैकेनिकल एनर्जी को इलेक्ट्रिक एनर्जी में कन्वर्ट करता है। दूसरा, ये इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन के प्रिंसिपल पे काम करता है। अगर हम, अ, कंस्ट्रक्शन की बात करें, जनरेटर कैसे बनता है, तो इसमें भी वही चार आपको मेन चीज याद रखना है। पहला तो फील्ड magnet, एक फील्ड magnet होता है, it is a strong horse horseshoe shape, ये हॉर्स होई शेप का होता है जो कि परमानेंट magnet से बनता है विद अ कॉन्केव पोल, जिसके अंदर कॉन्केव पोल होता है। फील्ड magnet ये बहुत ज्यादा स्ट्रॉन्ग हॉर्स होई शेप का होता है, घोड़े की नाल जो होती है ना उस शेप का होता है, परमानेंट magnet से बनता है और कॉन्केव पोल होते हैं इसके अंदर, ठीक है, जनरेटर के अंदर। अच्छा, पहले मैं बताता हूँ इस पेज में हमने क्या क्या जाना। इस पेज पर हमने जाना कि इलेक्ट्रिक जनरेटर होता क्या है। इलेक्ट्रिक जनरेटर मैकेनिकल एनर्जी को इलेक्ट्रिक एनर्जी में कन्वर्ट करता है। इलेक्ट्रिक जनरेटर का प्रिंसिपल क्या है? इलेक्ट्रिक जनरेटर दो प्रिंसिपल पर काम करता है। ये मैकेनिकल एनर्जी को इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस करने के लिए यूज किया जाता है और ये इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन यानी induced current के प्रिंसिपल पे काम करता है। जनरेटर बनाने के लिए एक फील्ड, एक सबसे पहले हमें जाना पड़ेगा फील्ड magnet. ये फील्ड magnet जो होता है वो घोड़े के नाल की तरह होता है, परमानेंट magnet से बनता है और कॉन्केव पोल इसके अंदर होते हैं। नाउ फिर वही आर्मेचर, आर्मेचर आपको याद है, ये सब चीज आपको याद है तो मैं जल्दी करा देता हूँ। आर्मेचर क्या होता है? तो A B C D rectangular armature होता है coil. It consist of a large number of turn, इसके अंदर बहुत सारे टर्न कॉइलिंग होती है इंसुलेटेड कॉपर वायर की, wound on a soft iron, जो कि सॉफ्ट आयरन पर वॉन्ड किया जाता है सिलेंड्रिकल कोर के अंदर। तो ये आपको पहले ही पता है। आर्मेचर याद है ना, एक रेक्टेंगुलर शेप में होता है, A B C D rectangular shape में होता है, इसके अंदर लार्ज नंबर ऑफ टर्न्स होते हैं, बहुत सारा लार्ज नंबर ऑफ कॉइलिंग की जाती है insulated copper wire, copper wire से एक सॉफ्ट आयरन के ऊपर, जो कि सिलेंड्रिकल, अ, फॉर्म में होता है। स्प्लिट रिंग याद कीजिए, these are the two brass ring, ये दो रिंग होते हैं R one R two, rigidly connected to the two end of the armature coil, जो कि आर्मेचर कॉइल से कनेक्ट होता है। एज कॉइल रोटेट, जैसे ही कॉइल रोटेट होता है स्प्लिट रिंग ऑल्सो रोटेट, तो स्प्लिट रिंग जो होता है वो भी रोटेट होता है। तो ये सब वही है जो आपने इलेक्ट्रिक मोटर में पढ़ा था। ब्रशेस क्या होता है याद कीजिए, ब्रशेस में क्या बताया था, याद करो ना, ये वो बैटरी को कनेक्ट करता है रिंग से। तो these are two graphite rod, इसमें दो रॉड होते हैं बी वन और B two, which kept pressed again the split ring, जो कि स्प्लिट रिंग को कनेक्ट करता है आर वन आर टू से थ्रू द दीज ब्रशेस। इस ब्रशेस की वजह से करंट जो होता है इंड्यूस किया जाता है आर्मेचर में, coil is sent to the, बिल्कुल सब कुछ वही है। देखो जो आपने मोटर में याद किया ना, आप चाहो तो यहाँ भी लिख सकते हो। मैं आपको, अ, डायग्राम से शायद एक तरह से, क्योंकि ना ये सब चीजें आप खुद भी लिख सकते हो, इसलिए कोशिश कीजिए कि जल्दी निपट जाए। देखिए डायग्राम भी लगभग सेम है, देखिए ये इलेक्ट्रिक जनरेटर का डायग्राम है, ठीक है। तो याद कीजिए रेक्टेंगुलर कॉइल, कॉइलिंग हो रही है, सब कुछ वही है, बस उसमें क्या था, स्प्लिट रिंग जो था ना वो टू हाफ था, इसमें टू हाफ नहीं होता, फुल फुल होता है, पूरा गोल होता है। दो है ना, दो आर वन आर टू, ये पूरा पूरा होता है। ब्रशेस वही है, ब्रशेस क्या करता है, स्प्लिट रिंग को बैटरी से जोड़ता है, स्प्लिट रिंग को बैटरी से जोड़ता है, ठीक है। यहाँ पे गैल्वोमीटर से उसको कनेक्ट करेगा। तो सब कुछ वही है, उसमें आपको कुछ अलग से याद नहीं करना।
फिर एक होता है एंकल। एंकल क्या होता है? द स्लिप रिंग, जो स्लिप रिंग होता है ना पूरा गोल सा, are place on the ankle, वो एंकल पे कनेक्ट होता है, which is made of to rotate. उसका काम होता है रोटेट होना freely from an external source, external source है। तो आप इसे याद कर लेना, आप इसे एक बार पढ़ लेना, याद हो जाएगा, क्योंकि एग्जाम में कभी पूछा नहीं गया, बट मुझे लगा सिलेबस में है तो आप एक बार पढ़ लो। नाउ मेन टॉपिक पे आता है जो पेपर में आता है, वो है टाइप्स ऑफ जनरेटर। बच्चों दो टाइप के जनरेटर होते हैं। जो अभी आपने जनरेटर बना, अ, जनरेटर सीखा था, जनरेटर में क्या सीखा था कि ये मैकेनिकल एनर्जी को, पहले जनरेटर समझो होता क्या है, मैकेनिकल एनर्जी को इलेक्ट्रिक एनर्जी में कन्वर्ट करता है। जनरेटर दो टाइप के यूज होते हैं, एक होता है अल्टरनेट करंट, एक होता है डायरेक्ट करंट, ठीक है। एक होता है अल्टरनेट करंट, एक होता है डायरेक्ट करंट। क्लियर हो गया? अल्टरनेट करंट और डायरेक्ट करंट। अल्टरनेट करंट को AC बोलते हैं, डायरेक्ट करंट को DC बोलते हैं। Alternate current AC, alternate current की खोज की थी हमारे निकोलस टेस्ला नाम के साइंटिस्ट ने, और डायरेक्ट करंट को बढ़ावा दिया था हमारे जो थॉमस अल्वा एडिसन थे, जिन्होंने बल्ब की खोज की थी उन्होंने। तो इनके बारे में हिस्ट्री है बहुत कुछ, आप जानोगे तो बहुत मजा आएगा आपको इन दोनों की लड़ाई के बारे में कि किस बात पे इनकी आपस में नहीं बनी थी। कभी एक साथ काम करते थे लेकिन बाद में ही अलग-अलग हो गए, क्योंकि, अ, निकोलस टेस्ला कहते थे भविष्य में AC अल्टरनेट करंट यूज होगा, और थॉम-, थॉमस अल्वा एडिसन कहते थे भविष्य में डायरेक्ट करंट यूज होगा, जबकि भविष्य में आज के समय में AC यूज होता है, हर जगह अल्टरनेट करंट का ही इस्तेमाल होता है, ठीक है। चलिए ये सब साइड में रखते हैं स्टोरी। दो टाइप के जनरेटर होता है, एक होता है AC, एक होता है DC। अल्टरनेट करंट और डायरेक्ट करंट, दोनों में फर्क क्या होता है पहले समझ लीजिए। अल्टरनेट करंट क्या होता है, डायरेक्शन को चेंज करता है, हर एक सेकंड में कई बार डायरेक्शन को चेंज करे, तो जो अपने डायरेक्शन को चेंज करे उसे बोलते हैं अल्टरनेट करंट। डायरेक्ट करंट होता है डायरेक्ट, इसमें कोई चेंज नहीं होता डायरेक्शन का, एक ही डायरेक्शन में करंट फ्लो होती है। तो जो अपने डायरेक्शन को चेंज करे वो अल्टरनेट करंट, और जिसमें डायरेक्शन चेंज ना हो डायरेक्ट करंट। देखिए सिंपल है, तरीका है, सिंपल याद हो सकता है, इसके लिए कोई बहुत रॉकेट साइंस नहीं है ये। अल्टरनेट करंट जिसमें डायरेक्शन चेंज हो, डायरेक्ट करंट जिसमें डायरेक्शन चेंज ना हो, खत्म हो गई बात, ठीक है। बाकी इसके यूजेस मिस यूजेस सब मैं आपको समझाऊँगा। सबसे पहले अल्टरनेट करंट यानी AC, अल्टरनेटिंग करंट यानी AC के बारे में जानते हैं। Such a current which change its direction, ऐसा करंट जो अपने डायरेक्शन को चेंज करता है after equal interval of time, एक फिक्स टाइम के बाद, इज कॉल्ड अल्टरनेट करंट। इसको अल्टरनेट करंट कहते हैं। यही तो मैंने आपको कहा था, जो अपने डायरेक्शन को एक सेकंड में कई बार चेंज कर दे, जो अपने डायरेक्शन को एक सेकंड में कई बार चेंज कर दे, that is called AC, alternate current. और जो अपने डायरेक्शन को चेंज ना करे उसे बोलते हैं DC यानी डायरेक्ट करंट। फर्क पता लग गया? अल्टरनेट करंट में डायरेक्शन चेंज होता है और डायरेक्ट करंट में डायरेक्शन चेंज नहीं होता है, ठीक है। इस पेज पर हमने क्या जाना, एक हमने आर्मेचर पढ़ा, तो ये आर्मेचर है, मैं आपको डायग्राम समझा देता हूँ। एक सेकेंड, ये ली, ये रेक्टेंगुलर शेप दिखाई दे रहा है आपको, रेक्टेंगुलर शेप, ये आर्मेचर है जो कि रिंग से कनेक्ट होता है, ये रिंग से कनेक्ट होता है। उसके बाद स्लिप रिंग, स्लिप रिंग इसमें दो होते हैं, देखो दो है, एक ऊपर है एक नीचे है, इसको स्लिप रिंग कहते हैं या स्प्लिट रिंग भी बोल सकते हो आप। ये दो होते हैं, आर वन आर टू।
उसके बाद ब्रशेस होते हैं, ब्रशेस जो होता है वो कनेक्ट होता है, ब्रशेस जो होता है वो कनेक्ट होता है गैल्वेनोमीटर से। और उसके बाद एंकल या आर्कल, कई नाम है, अलग अलग नाम है, आर्कल एंकल कई नाम होते हैं जो कि रोटेशन में हेल्प करता है। जो एंकल और आर्कल होता है वो रोटेशन में मदद करते हैं, ठीक है। तो ये हमने यहाँ पे पढ़ा, अ, जनरेटर के बारे में। उसके बाद मैंने आपको बताया कि दो टाइप का जनरेटर होता है, AC और DC। AC जिसमें डायरेक्शन चेंज होता है, DC जिसमें डायरेक्शन चेंज नहीं होता है। ये डेफिनेशन पढ़ी। नाउ नेक्स्ट टॉपिक पे आते हैं AC के बारे में कुछ खास बातें। पहला, the current which reverse is direction periodically, जो अपने डायरेक्शन को चेंज करता है उसे AC कहते हैं। इन इंडिया, इंडिया के अंदर AC जो है रिवर्स करता है अपने डायरेक्शन को in every one upon hundred second, यानी एक सेकेंड के सौवें हिस्से में अपने डायरेक्शन को चेंज कर लेता है। स्पीड समझिए, इंडिया में AC जो है रिवर्स करता है अपने डायरेक्शन को एवरी वन अपॉन हंड्रेड सेकेंड, यानी एक सेकेंड के सौवें हिस्से में अपने डायरेक्शन को चेंज कर लेता है AC. टाइम पीरियड जो है वो होता है वन अपॉन हंड्रेड एक तरफ होने में और वन अपॉन हंड्रेड एक तरफ होने में, यानी दोनों मिला के टाइम पीरियड आएगा one upon fifty second. Frequency कितनी होती है? तो AC की फ्रीक्वेंसी इस टाइम चल रही है फिफ्टी हर्टेज। इंडिया के अंदर फ्रीक्वेंसी का फॉर्मूला क्या होता है? वन अपॉन में टाइम पीरियड, और टाइम पीरियड क्या आता है? वन अपॉन फिफ्टी, तो वन अपॉन फिफ्टी, फिफ्टी आएगा ऊपर, तो फिफ्टी हर्टेज। इंडिया के अंदर जो AC की फ्रीक्वेंसी है वो है फिफ्टी हर्टेज, ठीक है। एक बार दोबारा समझ लेते हैं, AC कौन होता है? जो अपने करंट के डायरेक्शन को चेंज करते हैं। इंडिया के अंदर AC जो है अपने डायरेक्शन को चेंज करता है एक सेकंड के सौवें हिस्से में, उसका टाइम पीरियड होता है one upon fifty second, frequency होती है फिफ्टी हर्टेज। AC के एडवांटेज क्या है? तो AC के तो बहुत एडवांटेज, मैं आपको एडवांटेज अलग से ही बता सकता हूँ, रुक जाइए, आप नोट्स को बाद में बात करना, पहले मैं ना अलग से समझाता हूँ AC क्यों यूज होता है। देखिए एक सेकंड, देखिए AC का इस्तेमाल हम लोग करते क्यों हैं, उसके कई रीजन है। AC की बात करते हैं अल्टरनेट करंट। अल्टरनेट करंट कौन होता है? जो अपने डायरेक्शन को बार-बार चेंज करता है, ठीक है। डायरेक्शन याद रखोगे। AC को दूर तक भेजा जा सकता है, आप पंजाब से खरीद के दिल्ली ले आओ, दिल्ली से खरीद कर पंजाब ले आओ, तो AC को ना दूर तक भेजा जा सकता है। तीसरा, AC में ना लॉस ऑफ एनर्जी नहीं होती, लॉस ऑफ एनर्जी बिल्कुल ना के बराबर होती है, ऊर्जा बर्बाद नहीं होती इसमें, ठीक है। AC डायरेक्शन चेंज करता है, इसे दूर तक भेज सकते हो, इसमें एनर्जी का लॉस कम होता है। क्लियर हो गया? ये तीन बातें याद रखोगे AC के बारे में, ठीक है। और एक इसका डिसएडवांटेज भी है, AC ना खतरनाक होता है, ये शॉक देता है, अगर इसको कोई छू ले गलती से तो ये खतरनाक शॉक देता है, ये बहुत डेंजरस होता है। ये डिसएडवांटेज है कि ये AC जो है बहुत खतरनाक होता है, डेंजरस होता है। तो अगर एडवांटेज की बात करें तो दो एडवांटेज आप बता ही सकते हो। AC can be transmitted over long distance, AC को बहुत दूर तक ट्रांसमिट किया जा सकता है। AC can be transmitted, AC को ट्रांसमिटेड किया जा सकता है ओवर लॉन्ग डिस्टेंस, दूर तक भेजा जा सकता है without much loss of energy, बिना लॉस ऑफ एनर्जी के।
डिसएडवांटेज क्या है AC का? तो AC को हमने स्टोर नहीं कर सकते और AC ना शॉक देता है। दो डिसएडवांटेज है। पहला डिसएडवांटेज क्या है? AC को आप स्टोर नहीं कर सकते। दूसरा क्या डिसएडवांटेज है? AC बहुत डेंजरस होता है, खतरनाक होता है। डायरेक्ट करंट, डायरेक्ट करंट कौन, कौन होता है? जो अपने डायरेक्शन को चेंज नहीं करता। The current which does not reverse its direction, ऐसा करंट जो अपने डायरेक्शन को रिवर्स नहीं करता, ऐसा करंट जो अपने डायरेक्शन को रिवर्स नहीं करता। DC को हम स्टोर कर सकते हैं, बैटरी में स्टोर कर सकते हैं, आराम से इजीली स्टोर होता है। मोबाइल के अंदर जो बैटरी है उसमें DC करंट स्टोर है, तभी तो जेब में लेके घूम रहे हो क्योंकि वो खतरनाक नहीं है। तो AC को ना, AC का एक और एडवांटेज है, AC को ना DC में कन्वर्ट कर सकते हैं, लेकिन DC को AC में कन्वर्ट नहीं कर सकते। DC को स्टोर किया जा सकता है, AC को स्टोर नहीं किया जा सकता। लॉस ऑफ एनर्जी ज्यादा होती है ड्यूरिंग ट्रांसमिशन, जब ट्रांसमिशन हो जाता है एक जगह से दूसरी जगह भेजा जाता है DC को, तो लॉस ऑफ एनर्जी ज्यादा होती है ओवर लॉन्ग डिस्टेंस। जब दूर तक भेजा जाता है ना DC को तो लॉस ऑफ एनर्जी ज्यादा होता है। सोर्स ऑफ DC, DC को रखा कहाँ जाता है? तो सेल में, बैटरी में, स्टोरेज सेल में, इन सब में स्टोर किया जाता है। ठीक है, तो ये सब DC के बारे में था। एक बार जल्दी से बता दूं, चलिए फिर इन दोनों में डिफरेंस भी बता दूंगा अलग से। इस पेज पर हमने क्या जाना, ऑल्टरनेट करंट जो रिवर्स करता हो अपना डायरेक्शन पीरियोडिकली। इंडिया के अंदर AC का जो रिवर्सिंग टाइम है वो है one upon hundred second, time period है one upon fifty second, frequency इसकी फिफ्टी हर्टेज है। एडवांटेज क्या है AC का? तो इसको लॉन्ग डिस्टेंस तक भेजा जा सकता है और लॉस ऑफ एनर्जी कम होती है। डिसएडवांटेज क्या है? इसको स्टोर नहीं कर सकते और ये शॉक देता है, यानी डेंजरस होता है। डायरेक्ट करंट जो रिवर्स नहीं करता अपने डायरेक्शन को, इसको आप स्टोर कर सकते हो, इसमें लॉस ऑफ एनर्जी ज्यादा होती है जब आप दूर भेजोगे। इसको कहाँ रखते हैं? तो सेल में, बैटरी में, स्टोरेज सेल के अंदर। ठीक है ना। अब बच्चों आपका अगर पेपर में आ जाए ना AC और DC में डिफरेंस, तो मैं आपको डिफरेंस बताता हूं शॉर्ट में। देखिए रटिए मत, चीजों को समझिए। AC जो अपने डायरेक्शन को चेंज करे, जो अपने डायरेक्शन को चेंज करे वो AC, जो अपने डायरेक्शन को चेंज ना करे वो DC. पहला, जो अपने डायरेक्शन को चेंज करे वो AC, जो डायरेक्शन को चेंज ना करे वो DC. दूसरा, इसको दूर तक भेजा जा सकता है, इसको दूर तक नहीं भेजा जा सकता। तीसरा, इसमें लॉस ऑफ एनर्जी कम होती है, इसमें लॉस ऑफ एनर्जी ज्यादा होती है। चौथा, AC को आप स्टोर नहीं कर सकते, DC को आप स्टोर कर सकते हो। पांचवा, ये ज्यादा डेंजरस है, ये कम डेंजरस है। पांच डिफरेंस हो गया। डायरेक्शन चेंज, डायरेक्शन नहीं चेंज होती है, लॉन्ग डिस्टेंस ट्रेवल कर सकता है, नहीं कर सकता, लॉस ऑफ एनर्जी कम होती है, लॉस ऑफ एनर्जी ज्यादा होती है, इसको स्टोर नहीं किया जा सकता, इसको स्टोर किया जा सकता है, ये ज्यादा डेंजरस होता है, ये कम डेंजरस होता है। एक और डिफरेंस है, AC को मैं छठा कहां लिख, यहां लिख देता हूं, AC को DC में कन्वर्ट किया जा सकता है। AC can be converted into DC, AC can be, can be converted into DC, but DC, but DC can not be converted into AC. AC can be converted into DC, but DC can not be converted into AC. तो लीजिए छह आप डिफरेंस बता रहे हो ना। डायरेक्शन चेंज, डायरेक्शन चेंज नहीं होता, लॉन्ग डिस्टेंस ट्रैवल करता है, लॉन्ग डिस्टेंस ट्रैवल नहीं करता, लॉस ऑफ एनर्जी कम होती है, लॉस ऑफ एनर्जी ज्यादा होती है, it can not be stored, it can be stored, it is more dangerous, it is less dangerous, AC can be converted into DC, but DC can not be converted into AC. ठीक है, तो ये डिफरेंस आप अपने आप भी बता सकते हो। नाउ नेक्स्ट टॉपिक आता है डोमेस्टिक इलेक्ट्रिक सर्किट। तो डोमेस्टिक इलेक्ट्रिक सर्किट में पहले तो हमें जानना पड़ेगा कि जब हम घर में डोमेस्टिक इलेक्ट्रिक सर्किट का मतलब है जब घर बनाते हैं तो घर के अंदर बेसिकली हम लोग तीन टाइप के वायर इस्तेमाल करते हैं। तो पेपर में आता है, अ, थ्री काइंड्स ऑफ वायर, जो तार हम लोग इस्तेमाल करते हैं ना वो तीन टाइप के होते हैं। तो domestic electric circuit, domestic electric circuit के यहाँ पर मतलब है कि जब घर बनाया जाता है तो किस प्रकार उसकी वायरिंग की जाती है। तो डोमेस्टिक इलेक्ट्रिक सर्किट में तीन टाइप के वायर आता है, एक आता है लाइव वायर, एक आता है न्यूट्रल वायर, एक आता है अर्थ वायर। मैं फिर से बोल देता हूं, there are three types of wire in domestic electric circuit. Domestic electric circuit में तीन टाइप के वायर होते हैं, live wire, neutral wire, earth wire. Live wire positive होता है, न्यूट्रल वायर नेगेटिव होता है, अर्थ वायर में कोई चार्ज नहीं होता। लाइव वायर जो होता है वो रेड कलर का होता है, न्यूट्रल वायर जो होता है वो ब्लैक कलर का होता है, अर्थ वायर जो होता है वो ग्रीन कलर का होता है। अब आप कहोगे सर मैंने तो ब्लू कलर भी देखा, मैंने तो व्हाइट कलर भी देखा है, तो वो ऑफिशियली आप कोई भी कलर दे दो, ऑफिशियली आप कोई भी कलर अपनी कंपनी आप जो मर्जी कलर दो, लेकिन जो साइंस कहती है वो ये कहती है लाइव वायर रेड होना चाहिए, न्यूट्रल वायर ब्लैक होना चाहिए, अर्थ वायर ग्रीन होना चाहिए। ठीक है, नाउ इंडिया के अंदर जितने भी डोमेस्टिक इलेक्ट्रिक सर्किट होता है उनका पोटेंशियल डिफरेंस पूछा जाएगा। तो the potential difference between live wire and neutral wire, live wire और न्यूट्रल वायर में जो पोटेंशियल डिफरेंस होता है वो होता है 220 वोल्ट का। यानी हमारे सभी घरों में डोमेस्टिक इलेक्ट्रिक सर्किट में हम सबके घरों में 220 वोल्टेज आता है। ठीक है, अब इसे कनेक्ट कैसे करते हैं, तो पोल, आपके गली में पोल होगा ना, पोल से आपने देखा होगा येलो कलर का एक वायर आ रहा होगा, उसे बोलते हैं मेन सप्लाई। पोल से मेन सप्लाई द्वारा करंट लाते हैं, उसे फ्यूज में कनेक्ट करते हैं। फ्यूज को कनेक्ट करते हैं इलेक्ट्रिक मीटर से, इलेक्ट्रिक मीटर लगा ना जिसे बिल आता है, फ्यूज को कनेक्ट करते हैं इलेक्ट्रिक मीटर से। फिर इलेक्ट्रिक मीटर से डिस्ट्रीब्यूशन पॉट, अलग-अलग जो घर में आपके बोर्ड लगा हुआ है ना उसमें भेज दिया जाता है, और उसके बाद सेपरेट सर्किट में भेज दिया जाता है। तो आपको स्टेप याद करना है, पहले पोल, पोल से मेन सप्लाई द्वारा फ्यूज में लाया जाता है, फ्यूज से इलेक्ट्रिक मीटर में लाया जाता है, मीटर से अलग-अलग घरों में अलग-अलग रूम में डिस्ट्रीब्यूट कर दिया जाता है, और फिर अलग-अलग सर्किट में, कोई बल्ब में, कोई, अ, आपके लिए फैन में, कोई आपका जा रहा है AC में, कोई आपका जा रहा है कूलर में वगैरह, सेपरेट इलेक्ट्रिक सर्किट में डिवाइड हो जाता है। तो जब भी डोमेस्टिक इलेक्ट्रिक सर्किट के बारे में पूछा जाए तो ये सारी बातें आपको याद रखना है। ठीक है, उसके बाद अर्थ वायर। अर्थ वायर क्या है, अर्थ वायर का यूज क्या है, तो इसे बोलते हैं प्रोटेक्टिंग वायर। ये प्रोटेक्ट करता है हमारे डिवाइसेस को। कैसे?
Protect us from electric shock, ये इलेक्ट्रिक शॉक से हमें प्रोटेक्ट करता है in case of leakage of current. अगर कहीं से करंट लीक हो रहा है ना किसी कारण से, अगर किसी कारण से करंट लीक हो रहा है, स्पेशली इन मेटेलिक बॉडी, अगर किसी मेटेलिक बॉडी से करंट लीक कर रहा है तो अर्थ वायर क्या करेगा, उन सभी लीक करंट को ना खींचकर अर्थ के नीचे भेज देगा, तो आपको ना शॉक नहीं लगेगा बहुत ज्यादा, आपको मतलब करंट से बच जाओगे। It provide a low resistance, ये लो रेसिस्टेंस प्रोवाइड करता है पाथ, ये लो रेसिस्टेंस पाथ प्रोवाइड करता है फॉर करंट, करंट को in case of leakage of current, जब करंट लीक होता है। मान लीजिए कोई डिवाइस है आपके घर में और उसमें करंट लीक हो रहा है, तो अगर आप छुओगे तो करंट लगेगा ना, हाँ करंट लगेगा, लेकिन उतना ज्यादा शॉक नहीं लगेगा जितना लगना चाहिए, क्योंकि अर्थ वायर क्या करता है, अधिकतर करंट को खींचकर अर्थ के नीचे भेज देता है। तो ये प्रोटेक्ट करता है हम, हमें इलेक्ट्रिक शॉक से in case of leakage of current, अगर करंट कहीं से लीक हो रहा है, स्पेशली इन मेटेलिक बॉडी, खासकर मेटेलिक बॉडी से। It provide a low resistance path, ये लो रेसिस्टेंस पाथ प्रोवाइड करता है करंट का in case of leakage of current, अगर कहीं से करंट लीक हो रहा है। शॉर्ट सर्किट क्या होता है, तो पहले समझिए शॉर्ट सर्किट होता क्या है। मैंने आपको क्या बताया था, live wire, neutral wire. Live wire जो कि रेड कलर का है, न्यूट्रल वायर जो कि ब्लैक कलर का है। लाइव वायर जो कि पॉजिटिव होता है, न्यूट्रल वायर जो कि नेगेटिव होता है। अगर किसी कारण से ये दोनों वायर कनेक्ट हो जाए, किसी कारण से अगर ये दोनों वायर कनेक्ट हो जाए, आपस में जुड़ जाए, तो उस केस को बोलते हैं शॉर्ट सर्किट। तो होता क्या है कि लाइव वायर जो कि रेड कलर का है और न्यूट्रल वायर जो कि ब्लैक कलर का है, ब्लैक कलर का है, लाइव वायर जो कि रेड कलर का है, ला-, लाइव वायर जो कि रेड कलर का है, लीजिए रेड कलर, ये रेड कलर हो गया, और न्यूट्रल वायर जो कि ब्लैक कलर का है। अब किसी कारण से अगर ये लाइव वायर और ये न्यूट्रल वायर आपस में कनेक्ट हो जाए ना, तो इलेक्ट्रिक करंट बहुत ज्यादा बढ़ जाता है, इलेक्ट्रिसिटी करंट जो है, वोल्टेज है, बहुत ज्यादा बढ़ जाती है। उस केस में आग लगने के चांस होते हैं, उसी को शॉर्ट सर्किट बोला जाता है। व्हेन लाइव वायर यानी रेड वाला come in direct contact with the neutral wire यानी ब्लैक वाला, इसके कॉन्टेक्ट में आ जाता है एक्सीडेंटली किसी कारण से, resistance of circuit become low, तो रेसिस्टेंस एकदम से कम हो जाता है, रेसिस्टेंस गिर जाता है, कैन रिजल्ट इन ओवरलोडिंग, और ओवरलोडिंग का खतरा हो जाता है, यानी इलेक्ट्रिक करंट इतना ज्यादा बढ़ जाता है कि उससे आग लगने का खतरा होता है। तो शॉर्ट सर्किट का मतलब है लाइव वायर और न्यूट्रल वायर का कनेक्ट होना। लाइव वायर और न्यूट्रल वायर अगर किसी कारण से एक्सीडेंटली कनेक्ट हो जाए तो रेसिस्टेंस कम हो जाता है और ओवरलोडिंग बढ़ जाती है, करंट बहुत ज्यादा बढ़ जाती है, तो इसको बोलते हैं, अ, शॉर्ट सर्किट का केस। इस पेज पर हमने क्या जाना, जल्दी से आपको रिवाइज करा देता हूं। डोमेस्टिक इलेक्ट्रिक सर्किट में तीन टाइप के वायर इस्तेमाल होते हैं। पहला होता है लाइव वायर जो कि पॉजिटिव होता है रेड कलर का, न्यूट्रल वायर जो कि नेगेटिव होता है ब्लैक कलर का, अर्थ वायर जो कि ग्रीन होता है। पोटेंशियल डिफरेंस इंडिया में 220 चलता है, अ, डोमेस्टिक इलेक्ट्रिक सर्किट में। पोल से मेन सप्लाई द्वारा घर के अंदर लाते हैं पहले करंट को, उसको फ्यूज से कनेक्ट करते हैं, फिर इलेक्ट्रिक मीटर से कनेक्ट करते हैं, इलेक्ट्रिक मीटर से अलग-अलग रूम में डिस्ट्रीब्यूट कर दिया जाता है और फिर अलग-अलग सर्किट में इलेक्ट्रिक करंट को दे देते हैं।
अर्थ वायर हमें प्रोटेक्ट करता है इलेक्ट्रिक शॉक से, अगर कहीं लीकेज हो रहा हो इलेक्ट्रिक करंट, खासकर कोई मेटेलिक बॉडी अप्लायंसेस है, अगर करंट लीक हो रहा है तो हमें शॉक से बचाएगा। ये प्रोवाइड करता है low resistance path electric current के लिए अगर कोई करंट लीक हो रहा है। शॉर्ट सर्किट क्या होता है? तो जब लाइव वायर और न्यूट्रल वायर एक्सीडेंटली किसी कारण से मिल जाए तो उस केस को शॉर्ट सर्किट कहते हैं। इसमें रेसिस्टेंस जो होती है वो कम हो जाती है और ओवरलोडिंग का खतरा बढ़ जाता है। नाउ ओवरलोडिंग क्या होता है? आपने अक्सर देखा होगा अगर आप कोई, अ, ज्यादा पावरफुल चीज अगर आप सॉकेट में लगा देते हो तो वो जल जाता है। देखा होगा आपने, कोई पावरफुल जैसे इलेक्ट्रिक मीटर है आपके पास, आ, कोई मान लो इलेक्ट्रिक रॉड है जिसे पानी गर्म करते हो और नॉर्मल बोर्ड में लगा दो तो बोर्ड में आग लग जाएगा। तो ओवरलोडिंग होता है। ओवरलोडिंग का मतलब है कैपेसिटी से ज्यादा इलेक्ट्रिक करंट खींचना। उस बोर्ड की कैपेसिटी कम है और आप उससे ज्यादा करंट खींच रहे हो, तो कैपेसिटी से ज्यादा इलेक्ट्रिक करंट को खींचना, कैपेसिटी से ज्यादा इलेक्ट्रिक करंट को ड्रॉ करना, कैप, इसकी कैप, बोर्ड की कैपेसिटी कम है और आप इलेक्ट्रिक करंट ज्यादा ड्रॉ कर रहे हो, खींच रहे हो, तो कैपेसिटी से ज्यादा अगर इलेक्ट्रिक करंट आप खींचोगे तो इस केस को बोलते हैं ओवरलोडिंग, और इसमें आग लगने का फिर से खतरा होता है। When current drawn is more than, जब करंट ड्रॉ करते हैं ज्यादा कैरिंग कंडक्टर कैपेसिटी, कैपेसिटी से ज्यादा किसी कंडक्टर के, कंडक्टर के कैपेसिटी से ज्यादा जब करंट को ड्रॉ करते हैं, इसको बोलते हैं overloading. When current drawn is more, जब करंट ज्यादा ड्रॉ करें, more than current carrying capacity of a conductor, conductor के कैपेसिटी से ज्यादा अगर करंट को ड्रॉ करेंगे तो इसको ओवरलोडिंग बोलेंगे। ओवरलोडिंग का कारण क्या होता है? तो accidental hike in voltage, voltage बहुत ज्यादा बढ़ जाता है। Use of more than one appliances, अगर आप एक से ज्यादा अप्लायंसेज यूज करते हो एक सिंगल सॉकेट में तो उससे भी ओवरलोडिंग होता है। ओवरलोडिंग क्यों होता है, कारण क्या है? तो इसके दो कारण है। पहला, अगर वोल्टेज बहुत ज्यादा बढ़ जाए तो उससे ओवरलोडिंग खतरा होता है। अगर आपसे पूछा है ना ओवरलोडिंग क्यों होता है, रीजन क्या है, कॉजेस क्या है ओवरलोडिंग का, तो अगर वोल्टेज बहुत ज्यादा बढ़ जाए तो उससे ओवरलोडिंग का खतरा होता है। दूसरा, अगर आप एक ही सॉकेट में बहुत ज्यादा अप्लायंसेस लगा देते हो तो वहां से भी ओवरलोडिंग होती है। अच्छा, ये चीज हमारे पास है आजकल सेफ्टी डिवाइसेस, ठीक है, एक, ए, मैंने किसी के प्री बोर्ड में देखा था तो ऐड कर दिया। सेफ्टी डिवाइसेस हमारे घर में तीन है आजकल। एक इलेक्ट्रिक फ्यूज है जो कि मीटर के बगल में लगा होता है, अगर कोई करंट ज्यादा बढ़ती है, वोल्टेज ज्यादा बढ़ जाती है तो इलेक्ट्रिक फ्यूज उड़ जाता है और सारे अप्लायंसेस बंद हो जाते हैं। एक तो इलेक्ट्रिक फ्यूज, दूसरा अर्थ वायर जो आपने पढ़ा था ग्रीन कलर का, कि अगर कहीं से करंट लीक होगा तो वो करंट को खींच लेगा। और आजकल आ रहा है एमसीबी, मिनिएचर सर्किट ब्रेकर, ये अपने आप ही डाउन हो जाता है, आपने देखा होगा अगर करंट कभी ज्यादा बढ़ जाए तो ये अपने आप ही गिर जाता है। तो हमारे घरों में आजकल तीन सेफ्टी डिवाइसेस है, इलेक्ट्रिक फ्यूज, अर्थ वायर और एमसीबी, ठीक है बच्चों। तो इस पेज पर हमने क्या जाना इस पेज पे हमने जाना ओवरलोडिंग। ओवरलोडिंग होता क्या है? तो कंडक्टर के कैपेसिटी से ज्यादा करंट को ड्रॉ करना, खींचना, ओवरलोडिंग होती है। ओवरलोडिंग का कॉजेस क्या है? तो वोल्टेज अगर बहुत ज्यादा बढ़ जाए तो उससे ओवरलोडिंग का खतरा होता है, या एक ही सॉकेट में बहुत ज्यादा अप्लायंसेस कनेक्ट कर दोगे उससे भी ओवरलोडिंग का चांसेस होता है। हमारे घरों में तीन सेफ्टी डिवाइसेस है, इलेक्ट्रिक फ्यूज, अर्थ वायर और एमसीबी। तो यहाँ बच्चों हमारा ये बेहतरीन चैप्टर कंप्लीट होता है। बड़ा चैप्टर था, खतरनाक चैप्टर था। आई होप, अब देखो मेरे मोबाइल की बैटरी भी, अ, चली गई तो इसलिए बंद हो गया उसका जो फ्लैश होता है। आई होप आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। ऐसे ही पढ़ते रहिए, मेहनत करिए, माँ बाप का नाम रोशन कीजिए, देश का नाम रोशन कीजिए। मिलते हैं अगले चैप्टर में नए एनर्जी और नए जोश के साथ। तब तक अपना ध्यान रखिए। जय हिंद, जय भारत।